Study I Q I S अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to study I Q. Study I Q के इस वीडियो में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको पढ़ाऊंगा जो बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट जिसकी आपने मुझसे की थी। इसमें भारत के दो विशेष नृत्य कला यानी एक लोक नृत्य और एक शास्त्रीय नृत्य यानी classical dance और Folk dance में आपको पढ़ाऊंगा। अक्सर हमने देखा है कि स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाती है। मान लीजिए मैं आपको बोलता हूँ कि कथक नृत्य और कथकली तो दोनों सुनने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन दोनों में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। कथक नृत्य उत्तर भारत का है और कथकली केरल का है। इसी तरह से बहुत सारे हमारे नृत्य हैं, classical dance हैं जो आपको पढ़ने हैं और Folk dance भी हैं। Classical dance तो एक मुट्ठी भर है, आराम से पढ़े जाते हैं, लेकिन इनको भी हम काफ़ी डिटेल में पढ़ेंगे। और जो Folk dance हैं वो तो इतने सारे होते हैं कि उसको एक हम exam ओरिएंटेड मैनर में स्टडी करेंगे। जो इंपॉर्टेंट हैं सिर्फ उन्हीं पे हम फोकस करेंगे और हम थोड़ा सा डेप्थ में जाएंगे। फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपको से छौ नृत्य की बात कर रहा हूँ तो छौ नृत्य कहाँ कहाँ पे होता है, कौन कौन से लोकेशन हैं और उन लोकेशंस में भी जो छौ नृत्य होता है उनमें क्या डिफरेंस है। जैसे मैं अगर उदाहरण दूँ आपको, छौ नृत्य तीन जगह पे होता है। एक बंगाल में होता है पुरुलिया छौ, एक झारखंड में होता है सरायकेला छौ और एक उड़ीसा में होता है मयूरभंज छौ। लेकिन इन तीनों प्रकार में भी थोड़े थोड़े फ़र्क होते हैं। तो अगेन हम इसको भी exam ओरिएंटेड पढ़ेंगे, हम उतना ही डेप्थ में जाएंगे जितना आपके exam के लिए ज़रूरी है। तो आप जैसे एक मूवी देखते हैं वैसे आपको इस वीडियो को देखना है, आपको ये रोचक भी लगेगा और आप काफ़ी आपका ज्ञानवर्धन भी होगा। ये इंडिया के जितने भी exam हैं सब में कोई ना कोई क्वेश्चन classical dance और Folk dance से ज़रूर आते हैं और हमारी जो संस्कृति है उसको जानने के लिए भी ये नृत्य बहुत ज़रूरी हैं। इनफैक्ट मैंने जितने भी इंडिया के स्टेट हैं सारे कवर किए हैं, Folk dance सब स्टेट्स के कवर किए हैं। तो अगर आपका भी कोई राज्य है, जब आप उसके Folk dance को स्टडी करेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको महसूस होगा। तो शुरू करते हैं वीडियो। आपको एक छोटी सी सूचना दे दूं जाने से पहले, studyiq सबसे विश्वसनीय प्लेटफॉर्म है इंडिया का आईएएस की लाइव प्रिपरेशन के लिए। हमारे हर महीने दो Batch चलते हैं। एक Batch जो है जनरली हम महीने की पहली तारीख को लॉन्च करते हैं और दूसरा मिड मंथ में हम लॉन्च करते हैं। तो हमारा जो लाइव का Batch है वो लॉन्च होने वाला है। अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। इसमें हम पूरा कोर्स ख़त्म करते हैं Prelims और Mains का। साथ ही साथ आपको वन टू वन मेंटरशिप भी हम प्रोवाइड करते हैं, आंसर राइटिंग भी देते हैं, Prelims की Test Series भी देते हैं और पूरा का पूरा Current Affair मॉड्यूल भी देते हैं। और Prelims और Mains का पूरा जीएस आपको मिलता है हमारे एक्सपर्ट जिसको पढ़ाते हैं। डेली क्लास होती है मंडे टू सैटरडे। एक इवनिंग Batch अवेलेबल है जो छः से आठ होता है रात को और एक मॉर्निंग Batch अवेलेबल है सुबह सात से नौ। फिर डाउट्स होते हैं तो जनरली ढाई घंटे से तीन घंटे की क्लास डेली होती है।
और जब आप चेकआउट करें, ये आप बड़ी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, यानी कि अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पर और मोबाइल फ़ोन पर भी देख सकते हैं। जब आप चेकआउट करेंगे तो आपको एक कोड यूज़ करना है जे जी लाइव, अगर आप डिस्काउंट चाहते हैं। हमारे सारे कोर्सेज study iq के बहुत ज़्यादा रीजनेबली प्राइस्ड हैं, क्योंकि हमारी कंपनी का जो, जो थीम है, जो मेन सोच है, वो है अफोर्डेबल क्वालिटी एजुकेशन, यानी ऐसी एजुकेशन जो अफोर्डेबल भी हो और उसमें क्वालिटी भी हो। तो ये कोड आपको ध्यान रखना है, जी जी लाइव, पूरा एक साथ लिखना है, बीच में कोई गैप नहीं है, ठीक है। चलिए अब हम शुरू करते हैं हमारा video classical and folk dance of India.
सबसे पहली चीज़ कि भारत में जो classical dance है वो कितने पुराने हैं। ऐसा माना जाता है कि पाँच हज़ार साल पुराने हैं। पाँच हज़ार साल पुराने हैं हमारे classical dance. और ये कैसे पता चलता है? विभिन्न जगह पे जो हमारे स्मारक हैं या धरोहर हैं, वहाँ पे मूर्तियाँ मिलती हैं या वहाँ पे पेंटिंग्स मिलती हैं। तो मूर्ति कला, चित्रकला, ये सब देख के पता चलता है। जैसे आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी सिंधु घाटी सभ्यता, उसमें एक डांसिंग गर्ल स्टैचू मिला था, नाचती हुई लड़की का बुत मिला था जो कि ब्रॉन्ज का बना है, यानी कांस्य का बना हुआ है। तो ये भी डांसिंग गर्ल है, नाचती हुई लड़की है, इसका मतलब डांस तो था उस समय भी, उस समय भी, राइट। इसी तरह से जो राजस्थान में दिलवाड़ा के मंदिर है माउंट आबू में, वहाँ पे अगर आप देखें मूर्तियाँ तो उनमें भी नाचती हुई जो, अ, लड़कियाँ हैं, न-, नर्तक हैं, वो दिखाए गए हैं। इसी तरह से राजस्थान के किशनगढ़ में अगर आप देखें लघु चित्रकलाएं, वहाँ पे जो पेंटिंग्स हैं उनमें नृत्य करते हुए पेंटिंग्स दिखाई गई हैं। इसी तरह मध्य प्रदेश के लक्ष्मण मंदिर में, हिमाचल के चंबा में या ओडिशा के कोणार्क सूर्य मंदिर में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे कोणार्क सूर्य मंदिर में जो नर्तक हैं वो दिखाए गए हैं, दीवारों में उनकी जो मूर्तियां हैं वो देखने को मिलती हैं। या फिर हमारी जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है मध्य प्रदेश की भीमबेटका की गुफाएं, वहाँ पे जो गुफा में चित्रकारी है उसमें भी नाचते हुए लोग दिखाए गए हैं। तो इन सबसे हमने ये अंदाज़ा लगाया है कि भारत में जो नृत्य है वो पाँच हज़ार साल पुराना है। अब सबसे पहला सवाल आपके मन में ये आना चाहिए कि नृत्य जो होता है वो कितने प्रकार का होता है। तो नृत्य जो होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है folk dance और एक होता है classical dance, यानी कि लोक नृत्य और शास्त्रीय नृत्य। इनमें फ़र्क क्या होता है? देखिए, folk dance तो बहुत ही कॉमन सी चीज़ हो गई, यानी कि जो कहीं भी लोग ग्रुप बना के या जो विशेष कोई समुदाय है, स्थान है या जाति, उससे इसका संबंध होता है। किसी विशेष लोगों के समूह या किसी विशेष स्थान का पारंपरिक नृत्य लोक नृत्य कहलाता है। जैसे हरियाणा का एक नृत्य है सांग, सांग नृत्य, तो ये वहाँ का folk dance है, यानी हरियाणा के एक विशेष स्थान पर कुछ लोगों ने अपना खुद का ये नृत्य बना लिया, तो ये है लोक नृत्य।
यानी कि folk dance. लेकिन classical dance जो होता है ये एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। ये शास्त्रीय नृत्य जो होता है ये हमारे देवी देवता, हमारे भगवान या हमारे जो, अ, हमारे जो शास्त्र हैं यानी रिलीजियस स्क्रिप्चर हैं, जैसे रामायण, महाभारत, विष्णु पुराण, उनको समर्पित होता है। यानी उसमें ऐसा नहीं है कि आपने जो डांस किया वो उसमें कुछ भी दिखा दिया, नहीं, इसके बहुत कठोर कानून होते हैं, बहुत कठोर, हर छोटी से छोटा पहलू इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि इसमें एक प्रॉपर ड्रेस होती है तो आपको ड्रेस पहननी पड़ती है। अब मान लीजिए आप भांगड़ा कर रहे हैं तो हर व्यक्ति अपने अलग तरीके से भांगड़ा कर सकता है, उसमें कोई कानून नहीं है, उसमें कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। लेकिन आप भारतनाट्यम ऐसा नहीं है कहीं भी शुरू हो गए और कुछ भी आप करने लगे, उसको एक उसकी विधि है, प्रॉपर विधि है। और भारतनाट्यम में एक पोशाक है उसकी, एक उसकी वेशभूषा है। और ये जो classical dance होते हैं इनकी संख्या सिर्फ आठ है, बस सिर्फ आठ। भारत में सिर्फ आठ डांस हैं जिन्हें शास्त्रीय नृत्य का दर्जा मिला हुआ है, और बाकी सारे जो डांस हैं उन्हें हम folk dance कहते हैं। तो folk dance जो होते हैं ये अलग-अलग कारणों से किए जाते हैं। जैसे मान लो किसी राज्य में फसल पक गई अच्छी, तो वहाँ के एक विशेष जो जनजाति हैं या ट्राइब हैं उन्होंने कोई डांस करना शुरू कर दिया खुशी मनाने के लिए, तो वो folk dance हो गया। लेकिन classical dance जो होते हैं वो भगवान या हमारे धार्मिक जो स्क्रिप्चर हैं, हमारे जो शास्त्र हैं, उन्हें समर्पित होते हैं। तो ये डिफरेंस होता है folk dance में और classical dance में। अब भारत में हमें जो classical dance के जो सबूत मिलते हैं वो अलग-अलग चीज़ों से मिलते हैं। जैसे मैंने आपको दिखाया था खुदाई, शिलालेख, क्रॉनिकल, या फिर राजा महाराजाओं की जो वंशावली है उनकी लिखी हुई किताबें हैं या मूर्तियां हैं, चित्रकला है, उनमें हमें इनके एविडेंस यानी सबूत मिलते हैं, प्रमाण मिलते हैं। ऐसा माना जाता है कि संगीत नाटक पहले किए जाते थे। संगीत नाटक का मतलब ये है कुछ ऐसे नाटक या नाट्य जिनमें संगीत का इस्तेमाल होता था और बाद में जाके यही फिर हमारे classical dance बन गए। तो आधुनिक जो हमारे शास्त्रीय डांस हैं, शास्त्रीय नृत्य हैं, वो संगीत नाट-, संगीत नाटक जो बारहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी तक किए जाते थे उन्हीं में से निकले हैं। एक बात याद रखिए, सबसे पहला एक औपचारिक जो किताब, अ, हमारे, अ, शास्त्रीय नृत्यों के ऊपर लिखी गई वो किताब है भरत मुनि के द्वारा लिखी हुई, जिसको नाट्यशास्त्र कहा जाता है। तो नृत्य जो हैं उनका पहला औपचारिक उल्लेख भरत मुनि के प्रसिद्ध कार्य नाट्यशास्त्र में मिलता है। अब नृत्य कला होता क्या है, डांस हम कहते किसे हैं? क्या सिर्फ शरीर के अंगों को हिलाना ही एक डांस, डांस है? नहीं, नृत्य जो है ये एक कला का रूप है। इसमें शरीर का उपयोग जो है वो संचार के माध्यम के रूप में किया जाता है। यानी सिर्फ शरीर के अंगों को हिलाना ही डांस नहीं है, आप उससे कुछ कम्युनिकेट कर रहे हैं, आप कुछ अपना मैसेज दे रहे हैं या आप कुछ अपना मैसेज दूसरे तक पहुंचा रहे हैं, संचार कर रहे हैं, तो उसे फिर हम डांस कहते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, डांस जो है हमारी धरोहर है और ये पाँच हज़ार साल पुरानी है।
डांस को एक जो classical dance की बात हो रही है उसको एक डिवाइन ओरिजिन माना जाता है। डिवाइन मतलब जैसे फॉर एग्जांपल भगवान शिव है, भगवान शिव का डांस है नटराज, यानी भगवान शिव का जो नर्तक वाला रूप है उसे नटराज कहते हैं। तो ये हमारी सुप्रीम मैनिफेस्टेशन है, यानी भारतीय नृत्य की सर्वोच्च अभिव्यक्ति है, क्योंकि भगवान शिव एक भगवान है तो भगवान को भी नृत्य करते हुए दिखाया गया है। यानी ऐसा माना जाता है कि हमारी जो नृत्य की विरासत है उसका एक जो ओरिजिन है, उसकी उत्पत्ति जो है वो आध्यात्म से हुई, वो हमारे धर्मों से हुई है। और मंदिरों में भी, मंदिरों में भी जो है वो पूजा के रूप में डांस किया जाता था, यानी पूजा का भी एक तरीका था डांस, भगवान को प्रसन्न करने के लिए भी लोग डांस करते थे। तो जो किताब थी नाट्यशास्त्र, उसमें यह कहा गया है कि जो भारतीय classical dance है, यानी भारतीय शास्त्रीय नृत्य, उसके दो पहलू होते हैं, यानी ये दोनों चीज़ इसमें होनी चाहिए। सबसे पहला है लस्य। लस्य में हमारे जो भाव हैं, जो रस है या जो अभिनय है, वो उसको लस्य बोलते हैं। यानी डांस में दो चीज़ होती हैं, देखिए, एक तो होता है अंगों का हिलना, यानी कि हमारे अंग हैं उनकी लय कैसी है या उनकी गति कैसी है, तो रिदम और मूवमेंट। और एक होता है भाव, रस, हम अपनी आंखें कैसे हिला रहे हैं, हम हमारे चेहरे पर भाव क्या आ रहे हैं। तो डांस में दो चीज़ें होती हैं, एक तो शरीर के अंगों का हिलना जिसे हम तांडव बोलते हैं। तांडव ये एक पुरुष प्रभाव को दिखाता है, जो तांडव होता है इसे हम डांस का पुरुष अंग बोलते हैं। और जो लस्य होता है, यानी कि साज सजना या जो चेहरे के भाव, रस, ये सब जो हैं ये हम एक जो महिला का प्रभाव है वो मानते हैं कला के ऊपर। तो फेमिनिन और जो मेल दो चीज़ें होती हैं, पुरुष वाला जो पार्ट है हम उसे कहते हैं तांडव, और जो लस्य है उसको हम फेमिनिन एस्पेक्ट ऑफ डांस बोलते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि अगर कोई पुरुष है तो वो सिर्फ उसमें तांडव है, लस्य नहीं है, ऐसा नहीं है। बस ये हम एक तरह से उसको डिफाइन करते हैं, यानी कि अगर एक डांस है तो उसमें कुछ पुरुष प्रभाव है और कुछ एक उसमें नारी का प्रभाव है, यानी फीमेल का प्रभाव है। तो फीमेल वाले प्रभाव को हम लस्य बोलते हैं और पुरुष वाले प्रभाव को हम तांडव बोलते हैं। अब हमारे भारत के जो classical dance हैं उनमें नौ तरह के रस होते हैं, यानी आप नौ तरह की चीज़ें दिखा सकते हो, इमोशंस जो होते हैं, अपनी भावनाएं व्यक्त करते हो डांस करके। ये नौ रस कौन से हैं? सबसे पहला है श्रृंगार। श्रृंगार मतलब यहाँ पे प्यार है, लव। दूसरा हास्य यानी ह्यूमर। करुणा यानी कंपैशन, दूसरे के लिए करुणा, दया। रौद्र, रौद्र मतलब गुस्सा, एंगर। भयंकर यानी कि हॉरर। वीर यानी कि वीर रस, हीरोइक। अद्भुत यानी कि वंडर। विभत्स यानी डिस्गस्ट। शांत यानी कि काम। तो ये नौ रस होते हैं भारत के शास्त्रीय नृत्य में।
भारत के जो नृत्य हैं उनमें जब हम मूड दिखाते हैं, यानी मनोदशा या जो अभिव्यक्तियां हम दिखाते हैं, उनमें हाथ के इशारों और शरीर की मुद्राओं के माध्यम से हम उसे दिखाते हैं। तो 108 मौलिक मुद्राएं होती हैं, यानी कि फंडामेंटल मुद्रा होती हैं। अब एक, एक उपन्यास है, एक किताब है जिसका नाम है अभिनय दर्पण। तो ये लिख, इसको लिखा है नंदिकेश्वर ने। नंदिकेश्वर की बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है अभिनय दर्पण। ये नृत्य के ऊपर लिखी हुई है। इसमें तीन तरह की बातें की गई हैं कि हमारा जो डांस होता है उस वो तीन चीज़ों से मिलकर बनता है। एक तो है नृत्य, एक है नृत्य और एक है नाट्य। कहने का मतलब हमारा जो अंग संचालन है उसे अभिनय कहला कहलाते हैं हम। अंग संचालन द्वारा भावों की अभिव्यक्ति, क्योंकि मैंने आपको बताया अंग संचालन भी है और भाव भी है, यानी कि तांडव भी है और लस्य भी है। तो अंग संचालन द्वारा भावों की अभिव्यक्ति जब दोनों मिल जाती हैं तो हम उसे अभिनय कहते हैं। और इसके तीन भेद होते हैं, नाट्य, नृत्य और नृत्य। तो डांस क्या है इनमें? नाट्य है, नृत्य है, नृत्य है, डांस है, नृत्य। तो ये दो चीज़ों से मिलकर बना है, एक तो नाट्य और एक नृत्य। तो इनका मतलब क्या होता है? देखो पहले नाट्य की बात करते हैं। किसी पात्र का अनुकरण या किसी कथा के अनुसार अभिनय करना नाट्य कहलाता है। इसे रूपक भी कहा जाता है क्योंकि इसे हम आंखों से देख सकते हैं। जब कोई ऐतिहासिक पात्र है उसका कोई अनुसरण करता है तो उसके चाल ढाल, भोल, उसके बोलने का ढंग, वेशभूषा, तो हम उसे नाट्य कहते हैं। यानी मान लो अगर कोई भगवान शिव की तरह ड्रेसअप कर रहा है, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, तो वो नाट्य कहलाएगा। दूसरा है नृत्य। नृत्य मतलब क्या होता है? अभिनय के भेद में जिसमें भाव दर्शाने का स्थान ना हो पर सिर्फ ताल, लय, बद्ध अंग संचालन हो, उसे नृत्य बोलते हैं। यानी नाट्य वो है जिसमें भाव होते हैं, जिसमें भाव होते हैं, और नृत्य है सिर्फ अंग संचालन। तो नृत्य के अंदर, नृत्य के अंदर जो है भाव दर्शाने का स्थान नहीं होता, लेकिन हमें नृत्य में दोनों चीज चाहिए होती हैं। यानी नाट्य और नृत्य जब मिल जाते हैं, इनका समन्वय जब हो जाता है तो नृत्य की उत्पत्ति होती है। तो यही यहाँ पे मैंने इंग्लिश में लिखी है ये सेम चीज कि नृत्य, नाट्य और नृत्य ये तीनों क्या होते हैं, इन तीनों का वर्णन नंदिकेश्वर की अभिनय दर्पण किताब में किया गया है। अब भारत में हम classical dance सिर्फ आठ ही क्यों हैं, ये आप समझिए। इतने सारे डांस हैं भारत में, हजारों नृत्य हैं, उनमें सिर्फ आठ ही classical dance क्यों हैं? इसके कुछ क्राइटेरिया होते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि इनमें तीनों चीज़ होनी चाहिए, नाट्य, नृत्य, नृत्य, ठीक है, पहली बात तो ये। फिर जो किताब लिखी गई थी नाट्य शास्त्र, उसमें कुछ कानून हैं, कुछ रूल्स हैं। अगर इन रूल्स पे, इन जो रूल्स हैं इन पे खरा उतरता है कोई नृत्य, तभी उसे classical dance डिक्लेयर किया जाता है। अभी भारत में आठ हैं और संगीत नाटक अकेडमी, संगीत नाटक अकेडमी इनको डिक्लेयर करती है किसी डांस को classical dance. इनमें गुरु शिष्य परंपरा भी देखी जाती है, यानी एक जो शिष्य है वो गुरु से डांस सीखता है, तो गुरु शिष्य परंपरा बहुत इंपॉर्टेंट है एक classical dance में, यानी शास्त्रीय नृत्य में।
अब हमारे भारत में ये आठ शास्त्रीय नृत्य कौन से हैं, इनको हम एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे। ये हैं भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम, ओडिसी, मणिपुरी, कथक और सत्रिया। अब इन इन डांस, ये जो नृत्य हैं, शास्त्रीय नृत्य आठ, इन्हें हम मैप पे देखते हैं, जिससे आपको एक बार ये अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि कौन सा नृत्य कहाँ का है। फिर हम इनको एक एक करके डिटेल में स्टडी करेंगे। सबसे पहले कथक की बात करते हैं। कथक उत्तर भारत में किया जाता है, कुछ हद तक राजस्थान में भी किया जाता है, एक जयपुर घराना भी है इसका। तो कथक जो है, लेकिन मुख्यतः उत्तर प्रदेश का है ये नृत्य कथक, उत्तर भारत का है, विशेषकर उत्तर प्रदेश। फिर है सतरिया। सतरिया है असम का, सतरिया है असम का। मणिपुरी, मणिपुरी है मणिपुर का। ओडिसी है ओडिशा का। कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश का, कुचिपुड़ी। भारतनाट्यम है तमिलनाडु का। कथकली, तो कथक और कथकली में कंफ्यूज मत करना, कथकली है केरल का और मोहिनीअट्टम भी है केरल का। तो ये मैप आपको काफ़ी आसान बना देगा आपके लिए जिस राज्य से जिस नृत्य की उत्पत्ति है उसको बताने में। तो अब हम एक एक करके सारे नृत्य उनको डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं भरतनाट्यम की। जो भी इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ वो हिंदी में भी और इंग्लिश में दोनों में ही उपलब्ध है। तो आप हिंदी के अगर स्टूडेंट हैं तो आपके लिए मैंने आसान बना दिया है। भरतनाट्यम की बात करते हैं। देखिए, भरतनाट्यम जो है ये सबसे पुराना है, यानी जितने भी हमारे शास्त्रीय नृत्य हैं उनमें सबसे पुराना है भरतनाट्यम और ये तमिलनाडु से आता है। तमिलनाडु का नृत्य है ये। भरतनाट्यम का नाम भरत मुनि से लिया गया है। भरत मुनि के नाम पे इसका नाम भरतनाट्यम रखा गया है। नंदिकेश्वर ने जो उपन्यास रचा था जिसका नाम था अभिनय दर्पण, वो, वो भरतनाट्यम अध्ययन का मुख्य स्रोत है। यानी अब भरतनाट्यम के बारे में अगर आपको पढ़ना है तो नंदिकेश्वर का उपन्यास पढ़िए अभिनय दर्पण। ये जो नृत्य होता है इसमें एक आहार होता है। एक आहार मतलब एक ही डांस करने वाला व्यक्ति कई भूमिकाएं निभाता है, यानी एक ही नर्तक एकल प्रदर्शन करता है लेकिन उसमें कई भूमिकाएं निभाता है, इसे एकाहार कहा जाता है। एक हमारे फ्रीडम फाइटर थे, स्वतंत्रता सेनानी ई कृष्ण अय्यर, उन्होंने इस नृत्य कला को पुनर्जीवित किया भरतनाट्यम को, और रुक्मणी देवी, उन्होंने इस नृत्य को वैश्विक पहचान दी, यानी पूरे वर्ल्ड में पॉपुलर किया। इसका जो थीम होता है, जो विषय होता है, इसमें धार्मिक और भक्तिपूर्ण होता है। तो भरतनाट्यम धार्मिक और भक्तिपूर्ण होता है, यानी कि इंग्लिश में बोले तो रिलीजियस एंड डिवोशनल। आगे बढ़ते हैं। भरतनाट्यम में मुद्राओं का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल मुद्राओं पे किया जाता है। कई तरह की हस्त मुद्राएं और अलग-अलग तरह की शरीर की मुद्राएं इसमें की जाती हैं। इसमें तांडव और लस्य दोनों पे फोकस किया जाता है, तांडव पे भी और लस्य पे भी।
इस डांस में हम टांगों का, कूल्हों का और हमारी भुजाओं का इस्तेमाल बहुत करते हैं। आंखें बहुत ज़्यादा हिलती हैं, आई मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा होती है। इससे इमोशंस पोर्ट्रे किए जाते हैं, यानी जो भावनाएं हैं उन्हें आंखों के और हाथों के इशारों से उनको दर्शाया जाता है। भरतनाट्यम को हम अग्नि नृत्य भी बोलते हैं। कहते हैं हमारा जो शरीर है वो पांच तत्वों का बना होता है, ठीक है, आकाश, धरती, जल, वायु, अग्नि, पांच तत्वों का बना है। तो अग्नि तत्व जो हमारे शरीर में है उसको दिखाता है भरतनाट्यम, यानी भरतनाट्यम हमारे शरीर की अग्नि तत्व की अभिव्यक्ति कही जाती है। भरतनाट्यम करने वाले जो फेमस लोग हैं उनमें यामिनी कृष्णमूर्ति, यामिनी कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी विश्वनाथन, लक्ष्मी विश्वनाथन, पदम सुब्रमण्यम, मृणालिनी साराभाई। मृणालिनी साराभाई विक्रम साराभाई जो थे भारत के महान वैज्ञानिक, उनकी पत्नी है और इनकी बेटी है मल्लिका साराभाई। तो मृणालिनी साराभाई भरतनाट्यम में बहुत योगदान है उनका और मल्लिका साराभाई का भी। लेकिन मल्लिका साराभाई भरतनाट्यम के अलावा कुचिपुड़ी भी करती हैं। ये भी आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है कि मल्लिका साराभाई ने जो आ, नाम कमाया है वो सिर्फ भरतनाट्यम में ही नहीं बल्कि कुचिपुड़ी में भी कमाया है। एक बात और, जब भरतनाट्यम कोई नर्तक करता है तो उसके साथ और भी लोग बैठते हैं, जैसे बांसुरी वादक या वीणा वादक, और साथ में एक व्यक्ति बैठता है जो पूरी कथा का उच्चारण करता है। क्योंकि ये धार्मिक है तो जो स्टोरी होती है वो पढ़ के एक व्यक्ति सुनाता है। अब भरतनाट्यम करते समय आपको ये भी ध्यान रखना है कि साड़ी पहनी जाती है, सिल्क की, रेशम की साड़ी पहनी जाती है और गोल्ड एम्ब्रॉयडरी करी जाती है। गोल्ड एम्ब्रॉयडरी साड़ी जो पहनी जाती है उसमें बहुत सारे प्लेट होते हैं। साड़ी में प्लेट आप समझते होंगे क्या होते हैं। फिर नेकलेस, बैंगल, चूड़ियाँ, गर्दन में जो हार है वो पहना जाता है, जो हमारा सिर है उसको भी सुसज्जित किया जाता है ज्वेलरी से। अब यहाँ पे अगर आप पैर देखें तो पैर में जो ये जिन्हें बोलते हैं बेल्स, बेल्स या घुंघरू, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, वो पहने जाते हैं। इस इस नृत्य में घुटने जो होते हैं वो मुड़े हुए होते हैं, ठीक है। और भरतनाट्यम जब कंप्लीट होता है तो श्लोक पढ़े जाते हैं, श्लोक पढ़े जाते हैं। भरतनाट्यम जो है तमिलनाडु में एक मंदिर है चिदम्बरम मंदिर, उस चिदम्बरम मंदिर का जो गोपुरम है वहाँ पे भरतनाट्यम के जो तत्व हैं, भरतनाट्यम के शिलालेख या जो दीवारों के ऊपर वो सब हमें मिलते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि भरतनाट्यम चिदम्बरम मंदिर में दर्शाया गया है। अब हम बात करते हैं दूसरे नृत्य पे जिसका नाम है कथक। कथक जो नृत्य है ये उत्तर भारत का नृत्य है और कथक एक समय था जब मंदिरों में या गाँव में जो लोकल लोग हैं वो करते थे, ठीक है, और ये कोई बहुत हाई फाई उस तरह का नहीं था, सिंपल एकदम इसमें कहानियाँ सुनाई जाती थी। तो कथक आया कहाँ से? दो चीज़ होती हैं, एक होती है कथा, कथा मतलब कहानी, और एक होता है कथाकार, कथाकार मतलब कहानी सुनाने वाला। तो वहीं से ये आया कथक। तो कथक में कुछ नहीं है, बस कथाएं सुनाई जाती हैं। और पहले क्या होता था, गांव-गांव जाके या मंदिर-मंदिर जाके लोग कहानियां सुनाते थे, जिनमें भगवान कृष्ण की जो ब्रजभूमि की रासलीला है उसकी कहानी सुनाई जाती थी और उसमें नृत्य करके उसको सुनाया जाता था। बाद में ये डांस इवॉल्व हो गया। ये पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में ये भक्ति आंदोलन जब चल रहा था उस समय इसका प्रसार शुरू हो गया। ये काफ़ी औपचारिक हो गया। फिर जब मुगल सम्राट आए तो इन्होंने इसे एक दरबारी नृत्य बना दिया। पहले तो ये धार्मिक नृत्य होता था क्योंकि मंदिरों में किया जाता था, लेकिन बाद में ये दरबारी नृत्य बन गया मुगल सम्राट के समय। कथक पे दूसरी जो नृत्य की शैली है उसका भी प्रभाव देखने को मिला। तो कथक ने अपनी जो वर्तमान विशेषताएं हैं उनका अधिग्रहण मुगल सम्राट मुगल साम्राज्य के समय में किया। अवध के जो नवाब थे वाजिद अली शाह, उनके संरक्षण में एक प्रमुख कला के रूप में ये विकसित हुआ। अवध बोलते थे लखनऊ और उसके आसपास का जो इलाका है, तो जो लखनऊ के नवाब थे वाजिद अली शाह, उन्होंने बहुत ज़्यादा कथक का प्रचार और प्रसार किया। कथक की जो शास्त्रीय शैली है वो बीसवीं शताब्दी में एक महिला लीला सोखी द्वारा पुनर्जीवित की गई। तो एक तरह से कह सकते हैं कि कथक जो है उसको पुनर्जीवित किया लेडी लीला सोखी ने। कथक में एक चीज़ और होती है कि तबला का इस्तेमाल होता है, तो इसमें जुगलबंदी होती है। जुगलबंदी मतलब जो नर्तक है और तबला वादक, उनके बीच में एक सामंजस्य देखने को मिलता है। कथक में इसका जो थीम होता है वो राधा कृष्ण होता है, यानी कि राधा कृष्ण के जीवन पर इसमें कहानियाँ सुनाई जाती हैं। ये नृत्य पहले धीमा होता है, बाद में बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ता है और इसमें हिंदुस्तानी संगीत का इस्तेमाल होता है, तबला, सितार, संतूर वगैरह। इसमें महिलाओं की वेशभूषा होती है लहंगा, चोली या चूड़ीदार, और पुरुष या तो छाती पे कुछ नहीं पहनते या धोती या कुर्ता कमीज वगैरह वो पहन सकते हैं। कथक का एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसमें कई घराने हैं, जिनमें मुख्यतः है लखनऊ और जयपुर घराना। तो इनकी अलग अलग, यानी कथक भी कई तरह का होता है, लेकिन आपको बस याद रखना है घरानों के नाम। तो जैसे लखनऊ वाला घराना था वो नवाब वाजिद अली उनका था, जिन्होंने कथक का प्रचार और प्रसार किया। फिर जयपुर घराना भानुजी द्वारा शुरू की गई थी, जयपुर घराना। रायगढ़ रायगढ़ में राजा चक्रधर सिंह, उन्होंने संरक्षित किया कथक को और प्रचार और प्रसार किया। और बनारस घराना, तो बनारस वाला जो घराना है।
ये जानकी प्रसाद जी द्वारा विकसित किया गया। तो चार घराने हैं कथक में जिनका, जिनकी शैली बिल्कुल अलग अलग है। तो कथक के हमारे मुख्य नर्तक कौन हैं? ये हैं सबसे फेमस और आज के जितने भी कथक नृत्य नृत्य करते हैं उनके गुरु माना जाता है इन्हें बिरजू महाराज जी। तो बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सितारा देवी और शोभना नारायण, ये हैं भारत के मुख्य कर्तक नर्तक। बिरजू महाराज, ये फोटो में बिरजू महाराज जी हैं, लच्छू महाराज, सितारा देवी और शोभना नारायण। और इसमें भी आप देख सकते हैं पैरों में घुंघरू या बेल्स पहने जाते हैं। ये है कथक की वेशभूषा। कथक जो होता है वो एकल प्रदर्शन होता है, यानी ग्रुप्स में नहीं किया जाता, समूह में नहीं किया जाता, एक ही व्यक्ति उसका प्रदर्शन करता है। और नर्तक जो होता है, डांसर जो होता है, वो अक्सर छंद का पाठ करने के लिए बीच में रुकता है और उसके बाद नृत्य करके उस छंद को प्रदर्शित करता है। इसमें फुटवर्क पर ध्यान होता है, यानी पैरों की गति, पैरों की लय, उस पर ध्यान होता है। टखने पर घंटियां पहने हुए पैरों को कुशलता से नियंत्रित किया जाता है। तो ये था कथक। अब हम बात करते हैं कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी जो है वो आंध्र प्रदेश में किया जाता है और पहले कुछ वो होते थे अभिनेता यानी एक्टर, वो गांव-गांव में जाके कुचिपुड़ी किया करते थे। इन्हें हम कुसेलवा बोलते थे, कुसेलवा। तो कुचिपुड़ी नाम आया कहाँ से? एक गांव है आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में, जिस जिसका गांव का नाम है कुसेलवापुरी या कुचेलापुरम। इस गांव के नाम पे इसका नाम कुचिपुड़ी रखा गया। सत्रहवीं शताब्दी में सिद्धेंद्र योगी एक संत हुआ करते थे, सिद्धेंद्र योगी, इन्होंने इसको औपचारिक बनाया और एक परंपरा के तौर पे विकसित किया। फिर जब वैष्णविज्म आया, वैष्णववाद, तब तब कुचिपुड़ी काफ़ी किया जाने लगा, लेकिन तब सिर्फ इसे पुरुष ब्राह्मण किया करते थे, उनका एकाधिकार था इसके ऊपर। इसमें भागवत पुराण की जो स्टोरी है वो सुनाई जाती है। कुचिपुड़ी करते वक्त जो भागवत पुराण है उसकी कहानियाँ इसका विषय होती हैं। और ये नृत्य नाटक के रूप में भी किया जाता है, यानी समूह में भी किया जाता है और एकल में भी किया जाता है, यानी ये ग्रुप में भी किया जाता है और सोलो भी किया जाता है कुचिपुड़ी। उसके बाद इसको रिवाइव किया, यानी इसको पुनर्जीवित किया बाल सरस्वती और रागिनी देवी ने। बाल सरस्वती और रागिनी देवी ने इस नृत्य कला को पुनर्जीवित किया और इसमें श्रृंगार रस की प्रधानता देखने को मिलती है। इसमें श्रृंगार रस होता है। तो कुचिपुड़ी में याद रखिए तीन चीज़ें होती हैं। सबसे पहली होती है मांडुक शब्दम। मांडुक मंडुक बोलते हैं मेंढक को, तो इसमें मेंढक की कहानी शुरू होती है मांडुक शब्दम में। दूसरा होता है तरंगम। तरंगम में जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस महिला ने अपने सिर के ऊपर एक पीतल का जो बर्तन है वो रखा हुआ है। तो सिर पे पानी का एक बर्तन या दियों का एक सेट रखा जाता है और उसे जो नर्तक होता है वो संतुलित करता है। इतना ही नहीं, इसमें पीतल की प्लेट होती है, तो उस प्लेट के कोने पे अपने पैर रख के डांस किया जाता है, ये नृत्य किया जाता है। तो ये इसको बोलते हैं तरंगम। फिर इसमें एक चीज़ होती है जल चित्र नृत्यम, यानी इसमें जो नर्तक है वो नृत्य करते समय अपने पैर की उंगलियों के साथ फर्श पर तस्वीरें बनाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ ये, तो इसको बोलते हैं, ये देखिए यहाँ पे आप ये पैर इसके जो हैं, और ऐसा नहीं है कि ये नर्तक जो है नीचे देख रहा है, ये सामने देख के परफॉर्म कर रहा है, लेकिन कितना मुश्किल होता होगा कि इसमें पैरों से एक तस्वीर जो है डांस करते करते वो बनाई जाती है। इसको जल चित्र नृत्यम बोलते हैं। तो ये कुचिपुड़ी के अभिन्न अंग होते हैं तीनों, मांडुक शब्दम, तरंगम और जल चित्र नृत्यम। फिर कौन इंपॉर्टेंट लोग हैं जिन्होंने इसको किया, इस नृत्य को? राधा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, इंद्रानी रहमान। राधा रेड्डी और राजा रेड्डी, राधा रेड्डी और राजा रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति और इंद्रानी रहमान, ये प्रसिद्ध प्रस्तावक हैं, यानी मुख्य प्रोपोनेंट हैं इस नृत्य के। यामिनी कृष्णमूर्ति आपने भरतनाट्यम में भी देखा, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यामिनी कृष्णमूर्ति जो हैं, इनका संबंध ना केवल ना केवल कुचिपुड़ी के साथ है, बल्कि इनका संबंध भरतनाट्यम के साथ भी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यामिनी कृष्णमूर्ति का नाम इसमें भी लिखा है, भरतनाट्यम में भी और कुचिपुड़ी में भी लिखा है। और मल्लिका साराभाई भी भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी दोनों करती हैं। तो अभी हमने भरतनाट्यम देख लिया है, कथक देख लिया है, हमने कुचिपुड़ी भी देख लिया है। अब जो अगला हम पढ़ेंगे नृत्य, उसका नाम है कथकली। कथकली बिल्कुल अलग है, केरल का ये नृत्य है। एक्चुअली केरल में तीन चार अलग अलग तरह के डांस होते हैं, जैसे रामनट्टम। रामनट्टम मतलब भगवान राम की स्तुति, जिसमें रामनट्टम। दूसरा कृष्णनट्टम, जिसमें कृष्ण की स्तुति, कृष्णनट्टम, और कुड़ियट्टम। तो इस तरह के अलग अलग डांस होते थे। तो वो उनसे उत्पत्ति हुई एक और डांस की जिसका नाम है कथकली। तो कथकली की उत्पत्ति कुछ और पुराने प्राचीन नृत्यों से हुई, जैसे रामनट्टम, कुड़ियट्टम या कृष्णट्टम। जो उस वक्त के जमींदार होते थे उन्होंने इसको काफ़ी प्रचार इसका किया। जो केरल में जो फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे, जमींदार वगैरह होते थे, और इसमें रामायण और महाभारत के जो एपिसोड्स हैं वो दर्शाए जाते हैं नृत्य के माध्यम से। लेकिन जब जमींदारी सिस्टम खत्म हुआ तो कथकली जो नृत्य था वो भी डिक्लाइन पे स्टार्ट हो गया, यानी कि उसका पतन शुरू हो गया। जैसे जैसे जमींदारी सिस्टम खत्म हुआ, इसका जो पतन है वो हो गया। लेकिन एक मलयाली कवि थे जिनका नाम था वी एन मेनन। तो वी एन मेनन ने 1930 के दशक में, मलयाली कवि थे ये, इन्होंने इसको पुनर्जीवित किया।
ठीक है ना, इसको पूरी तरह से पुनर्जीवित किया। और कथकली जो होता है ये पूरी तरह से पुरुष प्रधान होता है, तो ये ट्रूप परफॉर्मेंस होता है, यानी ग्रुप में होता है पहली बात, और पुरुष करते हैं, पुरुष करते हैं और ग्रुप में होता है। इसमें प्रॉप का इस्तेमाल नहीं होता। प्रॉप क्या होता है? जब आप नृत्य करते समय कोई भी आ, कोई भी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, जैसे अब वहाँ पे मैंने आपको बर्तन दिखाया था, या पीतल की जो प्लेट है वो यूज़ हो रही थी कुचिपुड़ी में, तो ये प्रॉप है। कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ जो आप लेते हैं, जो निर्जीव चीज़ इस्तेमाल करते हैं नृत्य करते वक्त आप नृत्य को उभारने के लिए, तो उसको प्रॉप कहा जाता है। इसमें कोई प्रॉप का इस्तेमाल नहीं होता या ना के बराबर इस्तेमाल होता है। इसमें जो नर्तक हैं वो अपने आप को राजा या देवता या राक्षस वगैरह उनकी भूमिकाओं का निर्माण करते हैं, यानी अपने आप को उसकी तरह दिखाते हैं। गायक होते हैं जो कथा सुनाते हैं और साथ में संगीतकार बैठे बैठे होते हैं जो वाद्य यंत्र बजाते हैं। तो कथकली में एक तो प्रॉप का कम से कम उपयोग होता है और पूरी तरह से सर्व पुरुष मंडली प्रदर्शन है ये, और इसे वी एन मेनन के द्वारा 1930 के दशक में पुनर्जीवित किया गया था। अब इसमें जो मेकअप होता है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप देख सकते हैं इसमें चार जो रंग है उनका इस्तेमाल हो रहा है। एक हरा रंग है, एक लाल रंग है, एक ब्लैक कलर है और एक येलो कलर है। तो जो पीला रंग होता है वो महिला को दिखाता है, वो नारित्व का प्रदर्शन करता है। जो ब्लैक कलर होता है वो ईविल को दिखाता है, यानी नेगेटिव पावर को दिखाता है। जो रेड कलर होता है वो डोमिनेंस को दिखाता है, और जो ग्रीन कलर होता है वो रिचनेस या डिसेंसी को दिखाता है। तो चार चार रंग से इस पे जो चेहरा है उस पर मेकअप किया जाता है। फिर इसमें जो भाषा इस्तेमाल होती है, कथकली के जो सॉन्ग होते हैं, तो वो भाषा होती है मणिप्रवलम। और जो मणिप्रवलम भाषा है वो मलयाली और संस्कृत भाषा का मिश्रण होती है, इसे बोलते हैं मणिप्रवलम। कथकली नृत्य में आंख और बोहों, यानी जो आई ब्राउज होते हैं, बोहों बोहें जिन्हें बोलते हैं, उनके मूवमेंट पे बहुत ध्यान दिया जाता है, उनके माध्यम से रसों का उल्लेख किया जाता है। और कथकली जो नृत्य है वो आकाश तत्व का प्रतीक है। तो हमारे शरीर में जो पांच तत्व होते हैं उसमें आकाश तत्व का प्रतीक होता है कथकली। किन कौन इसके फेमस नर्तक हैं? गुरु कुंचू कुरुप, गोपीनाथ, कोटक्कल शिवरमण, रीता गांगुली। मैं रिपीट करता हूं, गुरु कुंचू कुरुप, गोपीनाथ, कोटक्कल शिवरमन और रीता गांगुली। अब हम बात करते हैं मोहिनी अट्टम की। केरल का एक और बहुत इंपॉर्टेंट नृत्य है मोहिनी अट्टम। एक्चुअली क्या था, भगवान विष्णु ने मोहिनी का रूप बनाया, मोहिनी का रूप बनाया था, तो उसी के नाम पे इसको मोहिनी अट्टम बोलते हैं। मोहिनी मतलब भगवान विष्णु का रूप और अट्टम मतलब होता है नृत्य। और ये जो डांस है पूरी तरह से महिलाओं के द्वारा किया जाता है और सोलो किया जाता है, एकल प्रदर्शन किया जाता है। 19वीं शताब्दी में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था वडी वेलू। तो वडी वेलू द्वारा विकसित किया गया इस नृत्य को। और वर्तमान केरल राज्य में जो ट्रावनकोर है, ट्रावनकोर के जो राजा थे उन्होंने इसको, इसका प्रचार और प्रसार किया। और कवि, मलयाली कवि वी एन मेनन, ये वही कवि हैं जिन्होंने जिन्होंने कथकली का प्रचार प्रसार किया, उसको पुनर्जीवित किया। उन्होंने एक महिला है कल्याणी अम्मा, उनके साथ मिलकर मोहिनीअट्टम को भी पुनर्जीवित किया। तो इसमें हम भगवान विष्णु का जो नारी अवतार है, जिसे मोहिनी बोलते थे, उसकी स्तुति करते हैं, उसकी कहानी सुनाते हैं नृत्य के थ्रू। इसमें लस्य पे बहुत ध्यान दिया जाता है, यानी कि ब्यूटी पे या ग्रेस पे, अनुग्रह, ब्यूटी जो खूबसूरती है, लस्य, भाव, उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। हमारे शरीर में जो वायु तत्व होता है, ये डांस उसे सिंबलाइज करता है। हमारे शरीर के वायु तत्व को की अभिव्यक्ति होती है इस नृत्य के थ्रू। तो मशहूर लोग जिन्होंने इसको किया है उनमें सुनंदा नायर, कला मंडलम क्षेमवती, माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन, ये हमारे नर्तक हैं जो मोहिनीअट्टम में जिन्होंने किया है, जिन्होंने उत्कृष्टता हासिल की। अब हम बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट ओडिशी। ओडिशी जो नृत्य है, इसके सबसे पुराने जो उदाहरण मिलते हैं वो उदयगिरी और खंडगिरी की जो गुफाएं हैं वहां पे मिलते हैं, यानी जो केव्स हैं, गुफाएं उदयगिरी और खंडगिरी की। और इसका नाम ओडिशी कैसे पड़ा? तो नाट्य शास्त्र में एक नृत्य की बात की गई है, ओद्र नृत्य। तो ओद्र नृत्य जो है उससे इसका नाम ओडिशी हुआ। ये जो नृत्य है मुख्य रूप से महारी द्वारा प्रचलित था और जैन राजा खारवेल द्वारा संरचित था, यानी जैन राजा खारवेल ने इसका प्रचार और प्रसार किया और इसको जो करने वाले लोग हैं उन्हें महारी कहा जाता था। चार्ल्स फैब्री और एक भारत की इंद्रानी रहमान, इनके प्रयासों के कारण ओडिसी को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसा मिली। ये फोटो है इंद्रानी रहमान की, जिन्होंने इस नृत्य को पूरी दुनिया में पॉपुलर बनाया। तो वैष्णव वैष्णव जब वैष्णववाद आया तो महारी सिस्टम महारी सिस्टम चला गया। पहले इसको महारी जो थी वो किया करते थे, लेकिन जब वैष्णववाद बढ़ा तो उसके बाद फिर ये चला गया, क्योंकि जब राजा थे, जो राजा थे जिनका नाम था राजा खारवेल, उनके समय में महारी द्वारा प्रचलित था, लेकिन जब वैष्णववाद आया तो फिर महारी प्रथा समाप्त हो गई। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद जो युवा लड़के थे उन्हीं को भर्ती किया गया और कला के रूप में जारी रखने के लिए उन्हीं को महिलाओं के रूप में कपड़े पहनाए जाते थे, यानी लड़कों को लड़कियां बनाकर यह नृत्य करवाया जाने लगा। इनको गोटी पुआ के नाम से जाना जाने लगा। ये जो युवा लड़के थे जिन्हें लड़कियों की या महिलाओं के रूप में प्रस्तुत किया जाता था, इस नृत्य को करने के लिए उन्हें गोटी पुआ के नाम से जाना जाने लगा। तो कौन-कौन इंपॉर्टेंट लोग हैं ओडिसी नृत्य के? मिनाती मिश्रा, गुरु पंकज चरण दास, गुरु केलू चरण महापात्रा और सोनल मानसिंह। सोनल मानसिंह, यहाँ पे आपको यह भी बता दूं कि सोनल मानसिंह भारतनाट्यम भी करती हैं। सोनल मानसिंह ने जो नाम कमाया है वो ओडिसी में भी कमाया है और भारतनाट्यम में भी कमाया है, इस बात का आपको ध्यान रखना है।
तो इसमें किस चीज़ पर फोकस किया जाता है? इसमें भगवान विष्णु के अवतार और जयदेव के गीता गोविंदा के छंद वो प्रदर्शित किए जाते हैं। प्रदर्शन के प्रमुख विषय होते हैं भगवान विष्णु के अवतार, दशावतार और जयदेव के गीता गोविंदा। इसमें आपको याद रखनी है दो प्रमुख आसन होते हैं, दो प्रमुख मुद्राएं होती हैं। एक तो त्रिभंग, शरीर को गर्दन, धड़ और घुटनों को मोड़ा एक साथ जाता है तो त्रिभंग बनता है, एक तरह से एक ट्रायंगल की तरह, त्रिभुज की तरह शरीर हो जाता है। और दूसरा है चौक, चौक में एक वर्ग यानी स्क्वायर की तरह हमारा शरीर हो जाता है, तो एक वर्ग की नकल करने वाली स्थिति होती है जिसे बोलते हैं चौक। इसमें जो डांसर होते हैं वो कई तरह की ज्योमेट्रिकल शेप बनाते हैं, अपने शरीर को मोड़कर कई तरह की ज्योमेट्रिकल, जैसे त्रिभुज बनाते हैं या वृत्त बनाते हैं या वर्ग बनाते हैं, तो इस तरह की शेप बनाई जाती हैं। हमारे शरीर का जो जल तत्व है उसको सिंबलाइज करता है ये नृत्य, वाटर, ठीक है। और ओडिसी जब नृत्य होता है तो उसके साथ साथ हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत भी किया जाता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं सतरिया। सतरिया नृत्य जो है वो असम का है और एक संत थे बहुत बड़े जिनका नाम था शंकर देव। तो शंकर देव संत के द्वारा पंद्रहवीं शताब्दी में असम में ये जो नृत्य है पॉपुलराइज किया गया। और ये शंकर देव जो थे वैष्णव थे, तो इन्होंने वैष्णव का जो यानी कि सतरिया नृत्य इसलिए शुरू किया था जिससे वैष्णव का प्रचार हो सके, वैष्णववाद का प्रचार हो सके, वैष्णविज्म का प्रचार हो सके। तो जो वैष्णव के मठ होते हैं उनको सत्र बोलते थे, तो वहां से फिर इसका नाम सतरिया हो गया। इसका वर्णन, सतरिया का वर्णन नाट्य शास्त्र में भी मिलता है। भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र था और भक्ति मूवमेंट से ये इंस्पायर्ड था, भक्ति मूवमेंट। ये जो डांस है ये जो ब्रह्मचारी लोग होते हैं, जो सेज होते हैं, मुनि होते हैं, पुरुष, उनके द्वारा किया जाता है और ग्रुप में किया जाता है। और जो ये पुरुष करते हैं इसे, इन्हें भोकोट कहा जाता है, इन्हें भोकोट कहा जाता है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। और आधुनिक समय में अगर हम बात करें तो दो तरह का सतरिया नृत्य होता है, एक तो गायन भयनर नाच और एक खमनार नाच। गायन भयनार नाच और खमनार नाच। और हमारा आखिरी नृत्य है मणिपुरी। मणिपुरी नृत्य जो है ये हमारी पौराणिक कहानियों में वर्णन है। ऐसा माना जाता है कि मणिपुरी नृत्य जो है ये शिव और पार्वती का नृत्य है जो मणिपुर की घाटियों में किया जाता है। इसमें आप देख सकते हैं कि चेहरा ढका हुआ है, ये बिल्कुल अलग तरह का होता है। और इसमें आप नीचे देख सकते हैं एक ड्रम जैसा ये कोई ड्रेस बनाया हुआ है इन्होंने। तो ये जो डांस है ये वैष्णववाद के आने के बाद पंद्रहवीं शताब्दी में बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो गया। इसमें कृष्ण भगवान जो हैं वो इसका मुख्य विषय थे। कृष्ण भगवान जो है मुख्य विषय बन गए। पहले शिव पार्वती थे लेकिन बाद में कृष्ण भगवान इसका मुख्य विषय बन गए। ये नृत्य जो है महिलाएं करती हैं मुख्य तौर पर। रविंद्रनाथ टैगोर जो थे उन्होंने भी इसका प्रचार और प्रसार किया, क्योंकि शांति निकेतन जो था वहां पे इन्होंने इसको नृत्य को आ, किया, इसको इंट्रोड्यूस किया।
तो मणिपुरी नृत्य जो होता है इसमें वेशभूषा वगैरह बहुत अलग होती है। अगर हम महिला की बात करें तो पोशाक जो होती है उनकी, इसे पटलोई या लहंगा, मतलब जो पोशाक को पटलोई बोलते हैं और जो लहंगा है इसे कुमिन कहा जाता है। इसके अलावा चेहरा ढका होता है, तो यानी कि पारदर्शी ओढ़नी सिर पर पहनी जाती है जिससे चेहरे को ढका जाता है। अब क्योंकि चेहरा ढका हुआ होता है तो इसमें जो भाव है वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते, यानी चेहरे पे प्रदर्शन नहीं होता, चेहरे पे भाव नहीं होते। और जो इसमें पुरुष होता है वो इसमें भगवान कृष्ण को दर्शाती भगवा पोशाक पहनता है। नर्तक इस नृत्य में टखने पे घंटी भी नहीं पहनते, यानी आप जो पैर हैं इनमें इनमें घुंघरू या घंटी नहीं पहनी जाती। जो मणिपुरी नृत्य है इसकी जो उत्पत्ति है ऐसा माना जाता है लाई हरोबा नृत्य से हुई है। तो लाई हरोबा भी एक बहुत प्राचीन नृत्य है, मणिपुर का त्यौहार है लाई हरोबा। तो ऐसा माना जाता है मणिपुरी नृत्य का प्राचीन रूप है लाई हरोबा। मुख्य कलाकार जो मणिपुरी नृत्य के हैं वो हैं माइबा और माबी। माइबा और माबी यानी ये पुजारी और पुजारन होते हैं जो मुख्यतः इसको परफॉर्म करते हैं और ये दुनिया का निर्माण कैसे हुआ उसको प्रदर्शित करते हैं। ये इसके मुख्य कलाकार होते हैं। बाकी वो लोग कौन हैं जिन्होंने इसको किया, उनके नाम कौन है, प्रस्तावक कौन है? झावेरी बहनें, चार बहनें हैं, नयना, सुवर्णा, रंजना और दर्शना और गुरु बिपिन सिंह। ये हैं मुख्य लोग जिन्होंने प्रसिद्धि हासिल करी पूरी दुनिया में। एक दो चीजें और याद रखिए मणिपुरी नृत्य के बारे में कि मणिपुरी नृत्य भक्ति पर बहुत जोर देता है। इसमें ब्यूटी या जो उस पर जोर नहीं दिया जाता, सेंसुअलिटी पे जोर नहीं दिया जाता, नारी की सुंदरता पे जोर नहीं दिया जाता, तो ये पूरी तरह से भक्ति पर जोर दिया जाता है। इस मामले में ये अद्वितीय है यानी यूनिक है। चेहरे पर पतली घूंघट के साथ कवर किया जाता है चेहरे को, तो चेहरे की अभिव्यक्ति की महत्वता इसमें कम है। हाथ के इशारे और पैरों की गति बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें एक मुद्रा होती है नाग बांध मुद्रा, जिसमें शरीर को आठ के आकार में किया जाता है। मणिपुरी नृत्य में ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्रा होती है भारत के लोक नृत्य। अब आपको पहले तो ये समझना है कि classical dance और folk dance में क्या डिफरेंस होता है। हालांकि मैंने ये आपको classical dance वाले वीडियो में बताया था, लेकिन इसमें मैं रिपीट कर देता हूँ। देखो, classical dance आप तभी कर सकते हो जब आपने बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग ली हो। पहली बात, ये बिल्कुल भी कैजुअली नहीं होते। इनका जो संबंध है वो भगवान से होता है, स्पिरिचुअलिटी से होता है, आध्यात्म से होता है। सालों की कठोर तपस्या, मेहनत करनी पड़ती है, तब जाके classical dance आप कर सकते हो। इनके कानून बहुत ज़्यादा सख्त होते हैं। मान लो मैं आपको कहूँ कि स्टेज पर जाकर भारतनाट्यम स्टार्ट कर दो, तो क्या आप कर सकते हो? नहीं। लेकिन अगर मैं आपको बोलूँ कि आप स्टेज पर जाकर भांगड़ा कर लो या डांडिया कर लो, तो आप कर लोगे। तो वो एक folk dance है, यानी लोक नृत्य है। Classical dance जो होते हैं वो जनरली प्रोफेशनल्स करते हैं, जो बहुत ज़्यादा उस फील्ड में होते हैं, जिनका काम ही वही है, जो नर्तक हैं, जो नृत्य करते हैं। ठीक है, classical dance वो करते हैं। Folk dance कोई भी कर सकता है। तो folk dance को इसीलिए कॉमन पीपल्स डांस बोलते हैं, यानी आम आदमी का डांस।
एक आम आदमी उसे खड़े होके कहीं पे भी कर सकता है। बहुत ज़्यादा आभूषण, श्रृंगार, सज्जा, सजावट इनकी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और folk dance क्यों किए जाते हैं? ये जनरली सेलिब्रेट करने के लिए किए जाते हैं कोई चीज़, जैसे कि फसल अच्छी हो गई यानी एग्रीकल्चर हार्वेस्ट, शादी ब्याह, कोई और फंक्शन, कोई खुशी, किसी घर में किसी लड़की या लड़के का जन्म होना, तो इन सब पे folk dance किए जाते हैं। इनमें बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल नहीं होते, बहुत ज़्यादा सख्त कठोर कानून नहीं होते। इनका पर्पज़ होता है एंजॉयमेंट, फन, ब्रदरहुड, भाईचारा, आपसी एक दूसरे के साथ भाईचारा और प्रेम, ये होता है इनका मकसद। तो folk dance जो होते हैं ये एनर्जी, एंथुजियाज्म और पावर को दिखाते हैं। क्लियर? अब हम करते हैं folk dance. इससे पहले मैं एक एक करके सारे राज्यों का स्टार्ट करूं, पहले छौ नृत्य से शुरू करते हैं क्योंकि ये भारत के तीन राज्यों में किया जाता है। और ऐसा नहीं है कि भारत के तीन पूरे पूरे राज्यों में किया जाता है, ये एक एक जिले में ही किया जाता है। तो छौ, छौ ये आया कहाँ से शब्द छौ? ये शब्द आया शब्द छाया से। छाया का मतलब होता है शैडो, ठीक है, शैडो, आपकी छाया, आपकी परछाई, वहां से ये शब्द आया। तो ये एक मास्क डांस है जनरली, यानी इसमें मुखौटा पहना जाता है। हालांकि आपको बता दूं तीन तरह का छौ होता है, उसमें दो में ही मुखौटा पहना जाता है, एक छौ में मुखौटा नहीं पहना जाता। तो छौ तीन तरह का कौन सा होता है? एक होता है झारखंड में किया जाता है जिसको बोलते हैं सरायकेला छौ, क्योंकि झारखंड में एक जिला है सरायकेला। दूसरा ओडिशा में किया जाता है जिसको बोलते हैं मयूरभंज छौ, क्योंकि मयूरभंज में किया जाता है जो कि जिला है ओडिशा में। और तीसरा है वेस्ट बंगाल में पुरुलिया छौ, जो कि पुरुलिया में किया जाता है, पुरुलिया डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल। तो तीन तरह का छौ है और ये सुपर इंपॉर्टेंट है। सरायकेला छौ झारखंड का, मयूरभंज छौ ओडिशा का और पुरुलिया छौ पश्चिम बंगाल का। यहाँ पे एक बात और याद रखिए, जब छौ नृत्य करते हैं तो हम पौराणिक कहानियां सुनाते हैं, यानी कि जो नृत्य के थ्रू जो चीज़ें हम दिखाते हैं वो हैं माइथोलॉजिकल स्टोरीज, यानी कि पौराणिक कहानियां। अच्छा, इनमें से कौन सा वो छौ है जिसमें मुखौटा नहीं पहना जाता? वो है मयूरभंज छौ, यानी ओडिशा वाला जो डांस है उसमें उसमें मुखौटा नहीं पहना जाता। तो मैं आपको दिखा देता हूँ तीनों तरह के छौ। ये है पुरुलिया छौ, आप देख सकते हैं इसमें मुखौटा पहना हुआ है, ठीक है। इसमें जैसे अब यहाँ पे ये दुर्गा और उनका जो सिंह है उसका विवरण दे रहे हैं। ये है सरायकेला छौ झारखंड का, इसमें भी मुखौटा पहना जाता है। और ये है मयूरभंज छौ, और ऐसा आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो नर्तक हैं उन्होंने मुखौटा नहीं पहना। इनफैक्ट छौ नृत्य इतना पॉपुलर है कि 2010 में यूनेस्को ने इसे अपनी representative list of intangible cultural heritage में डाला था।
चलिए अब हम सबसे पहले झारखंड की बात करते हैं। अब हम झारखंड के जब folk dance देखेंगे तो हम इसमें अब छौ को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि छौ हमने अलग से पढ़ लिया। इसी तरह से उड़ीसा और जब हम बंगाल के पढ़ेंगे तो उसमें folk dance में छौ को नहीं पढ़ेंगे। पहले झारखंड की बात करते हैं। जहां मुझे लगेगा कि किसी नृत्य के बारे में आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देनी ज़रूरी है अपने अनुभव के आधार पर, जो पुराने पेपर देखे हैं उनके आधार पर, तो मैं आपको ज़रूर दूंगा। कहीं कहीं पे फोटो भी दिखानी ज़रूरी होगी, वो भी दिखाऊंगा। तो झारखंड में सबसे पहले है दुमकाच, दुमकाच, फिर है सरहौल। और सरहौल काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि सरहौल एक फेस्टिवल होता है, तो उसी फेस्टिवल पे जो डांस किया जाता है उसे सरहौल डांस बोल देते हैं। तो सरहौल फेस्टिवल और सरहौल डांस दोनों इंपॉर्टेंट हैं। फिर है कर्मा डांस। वैसे तो कर्मा डांस ऐसा नहीं है कि सिर्फ झारखंड में ही किया जाता है, कर्मा को मध्य प्रदेश में भी करते हैं, कर्मा को बिहार में भी करते हैं, कर्मा को बंगाल में भी करते हैं, लेकिन यहाँ का एक विशेष झारखंड का कर्मा डांस होता है, कर्मा मुंडा कहा जाता है, एक मुंडा ट्राइब होती है वहाँ की, तो वो लोग करते हैं Karma dance. Karma folk dance जो होता है ये कर्मा फेस्टिवल होता है, तब किया जाता है। और कर्मा आप जानते हैं जिसे बोलते हैं गॉड ऑफ फेट, यानी आप जैसे कर्मा करोगे वैसा ही आपको फल मिलेगा। तो जो कर्म भगवान एक तरह से, एक तरह से कर्म को एक भगवान की तरह उसकी पूजा की जाती है कर्मा डांस में। फिर है अग्नि डांस, अग्नि folk dance, अग्नि अग्नि लोक नृत्य। फिर है झूमर, ठीक है, झूमर को घूमर से कंफ्यूज मत करना, घूमर राजस्थान का है जिसकी हम आगे बात करेंगे, ये है झूमर। और झूमर दो तरह का होता है, एक है जननी झूमर और एक है मर्दाना झूमर। नाम से पता चल रहा है मर्दाना झूमर पुरुष करेंगे, इसमें थोड़ा बहुत मार्शल आर्ट का प्रयोग भी होगा, थोड़ा सा एक जो भी नृत्य पुरुष करते हैं उनमें थोड़ा सा एक शो, एक ब्रेवरी दिखाई जाती है। वो कोशिश करते हैं कि हम पुरुष हैं तो हम उसमें अपनी मर्दानगी दिखाएंगे, तो ये मर्दाना झूमर है। और एक है जननी झूमर, जननी बोलते हैं नारी को, ठीक है ना, नारी को बोलते हैं, महिला को बोलते हैं जननी। तो जननी झूमर जो होता है वो नारी करती हैं। तो झूमर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हार्वेस्ट सीजन में किया जाता है, यानी जब फसल कटती है उस वक्त किया जाता है। फिर है पाइका। पाइका को पुरुष करते हैं, इसमें कई सारी मार्शल आर्ट का प्रयोग किया जाता है। और पाइका जो है ये ग्रुप ऑफ सोल्जर्स थे जिनका काम था कि लोगों की रक्षा करें, तो वो करते हैं, मेल्स करते हैं पाइका। उसके बाद फगुआ। फगुआ होली के वक्त किया जाता है ये फेस्टिवल, इसमें पुरुष महिला साथ करते हैं इसे, और इसमें एक दूसरे के ऊपर होली के रंग और कलर वगैरह भी बिखेरे जाते हैं। तो ये झारखंड के जो है इम्पॉर्टेंट, सबसे इम्पॉर्टेंट folk dance हैं। हो सकता है मैंने कुछ छोड़े हों, लेकिन अगर वो छोड़े हैं तो याद रखिए किसी रीज़न की वजह से छोड़े हैं, क्योंकि देखिए अब झारखंड जैसा जो ज़िला है जहाँ पे इतने सारे ट्राइब्स हैं, राइट, तो अगर मान लीजिए कोई सौ ट्राइब्स भी किसी डांस को करते हैं तो वो भी हो तो उस स्टेट का गया, लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड ये वीडियो है तो इसमें जो मैं छोड़ूंगा तो कुछ सोच के छोड़ूंगा। आपको बस ये वाले याद रखने हैं जो यहाँ पे लिखे हैं, दुमकच, सरहोल, कर्मा, अग्नि, झूमर।
पाइका और फगुआ। और सरायकेला छो मैंने बता दिया था। अब आते हैं राजस्थान के ऊपर। राजस्थान में सबसे इंपॉर्टेंट से लेस इंपॉर्टेंट की तरफ जाते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट है घूमर, जो ऑलमोस्ट हर exam में पूछा जाता है। वैसे तो ये भील जो ट्राइब है राजस्थान की, उन्होंने शुरू किया था, लेकिन आज ये पूरे राजस्थान में किया जाता है और सिर्फ भील ट्राइब नहीं करती, आज इसे सबके द्वारा किया जाता है। ये बहुत कॉमन हो गया है, चाहे वो ब्याह हो, चाहे वो शादी हो, चाहे वो कोई भी फंक्शन हो, उसमें घूमर किया जाता है। तो ये एक ट्रेडिशनल folk dance है राजस्थान का घूमर। और भील ट्राइब ने इसे जब स्टार्ट किया था तो सरस्वती की पूजा करने के लिए स्टार्ट किया था, बाद में इसे राजस्थान के दूसरे समुदायों ने भी अपना लिया। फिर राजस्थान का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है भवई। देखो भवई जो है उसमें सर के ऊपर मट, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये घूमर है और ये वाला जो है ये भवई है। तो भवई में सर के ऊपर जो मटके रखे जाते हैं और उनको फिर बैलेंस किया जाता है। इतना ही नहीं, बैलेंस करने के बाद डांस भी किया जाता है और बहुत ही ज़्यादा कठिन, बहुत ही ज़्यादा सालों की मेहनत इसमें लगती है। पुरुष भी करते हैं, महिलाएं भी करती हैं। तो इसमें सर के ऊपर जो मटके हैं बहुत सारे, वो रख के डांस किया जाता है उनको बैलेंस करके। ये है भवई। अगला है कलबेलिया। कलबेलिया भी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यूनेस्को ने इसे 2011 में अपनी representative list of intangible cultural heritage, यानी अपनी अमूर्त विरासत की जो रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट है उसमें डाला था। कलबेलिया एक folk dance है जो, जो जिसमें बीन का इस्तेमाल भी होता है। ये बेसिकली जो ट्राइबल लोग हैं वो करते हैं, जिनका काम है सांप पकड़ना, स्नेक चार्मर का काम करते हैं, जो बीन बजाते हैं। तो इसमें एक विंड इंस्ट्रूमेंट यूज होता है, वाद्य यंत्र जिसे बीन बोलते हैं, कहते हैं ना सांप के आगे बीन बजाना। और ये जो नृत्य होता है इसमें सांप की ही मुद्राएं, जैसे सांप चलता है, सांप ठुमकता है, सांप हिलता है, उसी तरह से कमर हिलाई जाती है, उसी तरह से जैसे एक सांप की आकृति होती है, सांप जिस तरह से घूमता है, सांप जिस तरह से चलता है, वही सब इसमें दिखाया जाता है। इसको बोलते हैं कालबेलिया। राजस्थान का सुपर इंपॉर्टेंट ये डांस है। राजस्थान के कुछ और डांस अब देखते हैं, जैसे कठपुतली। कठपुतली बहुत कॉमन है, अब तो खैर पूरे भारत में कठपुतली दिखाई जाती है जगह जगह, लेकिन कठपुतली का जो ओरिजिन है वो राजस्थान में है। राजस्थान में जोधपुर, उदयपुर, बहुत सारी जगह कठपुतली का जो नृत्य है वो दिखाया जाता है। ये कठपुतली को कठपुतली क्यों बोलते हैं? देखो पुतली का मतलब होता है डॉल, यानी कि कोई गुड़िया, और कठ मतलब होता है लकड़ी। तो इसमें लकड़ी की जो गुड़िया होती है, जो निर्जीव, उसको सजीव बनाया जाता है, उसको धागों से हिलाया जाता है, और इसमें कुछ जिसे बोलते हैं सोशल मैसेज होता है। ठीक है, जब भी कठपुतली का नृत्य दिखाया जाता है तो जो पपेटियर होते हैं, यानी कि जो कठपुतली के धागे खींचते हैं, वो कोई सोशल मैसेज इसमें देते हैं। उसके बाद है चारी। चारी को मटका बोलते हैं, पॉट डांस है ये भी। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है चारी डांस। तो इसमें सर के ऊपर एक पीतल का मटका, जनरली पीतल का होता है, तो पी, पीतल का मटका रख के और उस पर आग भी लगाई जाती है और फिर वो डांस किया जाता है। बहुत ही कठिन डांस है, जो चारी डांस है इसे दो समुदाय करते हैं राजस्थान में, एक तो गुज्जर समुदाय किशनगढ़ में और एक सैनी कम्युनिटी जो है वो अजमेर में। तो ये इन्हें करते हैं। ये खैर आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप बस याद रखिए जो चारी डांस है वो राजस्थान का डांस है। फिर है कच्ची घोड़ी। कच्ची घोड़ी में क्या होता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक तरह का घोड़ा जो है उसके बीच में पुरुष फंसा हुआ है। तो इसमें बेसिकली जो डाकू होते हैं, डाकू, डाकू मतलब बैंडिट, जो गांव वगैरह को लूटने आते थे, जो डाकू हैं उनकी स्टोरी बताई जाती है कि डाकू किस तरह से आते थे और वो सब। तो डाकू जनरली जो होते हैं पुराने डाकू, आज के डाकू तो अलग तरह के हैं, लेकिन जो पुराने डाकू हैं वो घोड़ों के ऊपर आते थे और तो उसमें वो सारी कहानियाँ दिखाई जाती हैं कच्ची घोड़ी में। फिर है चक्री, नाम से पता चल रहा है गोल गोल घूमने वाला, तो इसे जो कंजर ट्राइब है वो करती है, उसकी महिलाएं करती हैं। चक्री में भी वैसे ही चक्री एक गोल गोल घूमना जाता है, लगातार महिलाएं घूमती हैं, इसमें स्पिन करती हैं, बहुत ज़्यादा कठिन डांस है। उसके बाद है गैर, ये भील समुदाय के लोग करते हैं। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है गैर, और इसमें जो डंडियां हैं, स्टिक्स, उनका इस्तेमाल होता है, तो उनको पकड़ के ये भील ट्राइब के लोग करते हैं, इसको गैर बोलते हैं। तो ये राजस्थान के हैं। बाकी दो तीन और बताता हूँ। एक है गवरी। गवरी, गवरी जो है ये भी भील ट्राइब के पुरुष करते हैं। इसमें भगवान शिव और पार्वती को वो समर्पित है ये डांस, उनको अपनी जो डिवोशन है, अपनी भक्ति है, उसका प्रदर्शन वो करते हैं गवरी। एक है तेहरा ताली। तेहरा ताली को तेहरा ताली क्यों बोलते हैं? क्योंकि तेहरा शरीर के ऊपर वो लगे होते हैं जिन्हें जो बजते हैं, you know. इसे जो कमाड़ वहाँ की जनजाति है जो कि शेड्यूल्ड कास्ट है, शेड्यूल्ड कास्ट है वहाँ की एक, वो करती है, ये कम्युनिटी करती है। और वहाँ उनके एक भगवान भी होते हैं जिन्हें बाबा रामदेव बोलते हैं। ये वो वाले आज वाले रामदेव नहीं हैं, ये बहुत पुराने वाले बाबा रामदेव हैं जो इस समुदाय के गुरु हैं, उनको समर्पित है। तो इसमें महिलाएं, ये है तेहरा ताली, इसमें महिलाएं ज़मीन पर बैठ जाती हैं और फिर अपने शरीर पर एक कुछ चीज़ें लगाती हैं, जैसे कुछ मेटेलिक चीज़ें होती हैं तेहरा, वो बजती हैं। जब महिलाएं हिलती हैं तो वो भी फिर बजती हैं, इस तरह का नृत्य होता है। और जो गवरी है, ये वाला है गवरी, इसमें घर घर जाकर, गांव-गांव जाकर एक यात्रा निकाली जाती है और डांस को किया जाता है। तो ये राजस्थान के थे। अब हम आते हैं यूपी, उत्तर प्रदेश के ऊपर। उत्तर प्रदेश में नृत्य की संख्या बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे सबसे इंपॉर्टेंट जो exam में रिपीट होता है वो है चरकुला। ये है चरकुला, आप सबसे ऊपर देखिए फोटो। इसमें ये ब्रज रीजन का है। जैसे यूपी को भी कई रीजन में डिवाइड किया हुआ था, ब्रज, अवध वगैरह। ब्रज वो इलाका है जिसका संबंध भगवान कृष्ण से है, मथुरा, वृंदावन, ये जो इलाका है, इसके आसपास का इलाका, ये ब्रज कहलाता है। तो ब्रज में होता है चरकुल नाम का जो डांस है, ये बहुत ही टफ है क्योंकि इसमें सर के ऊपर 108 दिए रखे जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सर के ऊपर एक, एक चीज़ है, आकृति है, इसके ऊपर 108 दिए रख के उनको बैलेंस करना होता है। और ये एक लकड़ी होती है, वुडन प्लेटफॉर्म, जिसके ऊपर 108 दिए रख के बैलेंस करना होता है। तो ये है चरकुल डांस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नौटंकी।
नौटंकी में क्या है, ये आसान है, जैसे हम कहते हैं कि नौटंकी मत करो, मतलब कहने का मतलब कोई भी कहानी को एक नृत्य और डायलॉग्स के थ्रू दिखाना, स्टेज पर चढ़कर उसे नौटंकी कहा जाता है। यूपी का ये एकदम बहुत इंपॉर्टेंट ये नृत्य है, क्योंकि इसमें सिर्फ कहानी का ही नहीं बल्कि डांस का इस्तेमाल भी होता है कोई कहानी सुनाने के लिए। और आपको बता दूं, ये जो कहानियां हैं ये सामाजिक चेतना उसको जगाती हैं। इनफैक्ट जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था उस वक्त भी लोगों में देशभक्ति की भावना जगाने के लिए, उनको देशभक्ति से ओतप्रोत करने के लिए ये नौटंकी का इस्तेमाल किया जाता था। अब रासलीला, रामलीला, ये सब तो यूपी के हैं ही। रासलीला आप जानते हैं, इसमें भगवान कृष्ण की जो, अ, उनका जो जीवन है उसको दिखाया जाता है, जिससे लोगों को सीख मिले, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रज में किया जाता है ये भी। रामलीला अयोध्या आप जानते हैं, उसका भगवान राम की जन्मभूमि है, तो रामलीला भगवान राम का जो जीवन है वो दिखाया जाता है। और रामलीला अब तो खैर पूरे भारत में ही होती है, यूपी में ही नहीं बल्कि पूरे नॉर्थ, कम से कम जो हिंदी बेल्ट है उसमें तो होती है। फिर है ख्याल, दादरा और कजरी। कजरी जो है ये मानसून के समय किया जाता है। बेसिकली इसमें क्या है कि, अ, जो विवाहित महिलाएं होती हैं वो अपने माँ के घर, यानी जिसे मायका बोलते हैं, वापस आ जाती हैं। वहाँ पे फिर वो झूला डाल देती हैं, अ, जो पेड़ होता है घर के बाहर पेड़ होता है, खासकर गाँव वाले इलाकों में, और वहाँ पे झूला झूलती हैं। और झूला झूलते झूलते फिर जो बाग, कुछ झूला झूलती हैं, कुछ उनको झूला झुलाती हैं और कुछ उनके चक्कर लगाती हैं, गोल गोल घूमती हैं, हिलती हैं, तो इस तरह से वो एंजॉय करती हैं। तो ये है कजरी, ये मानसून के समय किया जाता है। अब आते हैं मध्य प्रदेश। देखो मध्य प्रदेश में सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है ये पांच। सबसे पहले जवर। जवारा जो, अ, है ये बुंदेलखंड में करा जाता है। बुंदेलखंड आप समझते होंगे यूपी और एमपी, अ, से सटता है, मतलब यूपी के भी इसमें ज़िले आते हैं और एमपी के भी आते हैं। बुंदेलखंड इलाका है, सेंट्रल इंडिया का इलाका है, बहुत ही गरीब गरीब इलाका है, सूखा इलाका है, बहुत ही बारिश की कमी है यहाँ पर। अ, आपको पता होगा जैसे जो, अ, यूपी में झांसी, ललितपुर वगैरह ये वाले जो सबसे नीचे आ जाओ यूपी में, सबसे नीचे जो, अ, आ जाओ, अगर आप, अ, वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाओगे, राइट, तो आप देखोगे कि यानी कि आप, अ, मतलब झांसी, ललितपुर से लेके और मिर्ज़ापुर और वहाँ तक जाओगे तो आप देखोगे, अ, सोनभद्र या ये जो सोनभद्र सबसे ईस्ट में हो गया। अगर आपने यूपी का मैप देखा हो, जैसे अगर यहाँ मैं ऐसे बना नहीं पाऊंगा लेकिन मैं आपको वैसे बता देता हूँ, बेसिकली ये यूपी मान लो आप, ठीक है, ये नीचे एमपी मान लो, तो ये इलाका, ये जो इलाका है जो कॉमन है दोनों में, ये है बुंदेलखंड। अब इसमें आप यहाँ पे कहीं झांसी है, यहाँ पे कहीं ललितपुर वगैरह है, और इधर जाओगे तो फिर, अ, सोनभद्र, मिर्ज़ापुर, इलाहाबाद वगैरह ये वाला जो एरिया है वो है। तो नीचे आ जाओगे तो फिर ये सब मिलेंगे आपको, जो टीकमगढ़ है, टीकमगढ़, निवाड़ी और मध्य प्रदेश में सागर दामो वगैरह, ये, ये सागर दामो यहाँ पे है, फिर यहाँ पे ऊपर टीकमगढ़ है, फिर अब निवाड़ी। तो मध्य प्रदेश का वो इलाका जो बुंदेलखंड में आता है वहाँ पे ये किया जाता है जवारा। और ये फसल जब पक जाती है, हार्वेस्ट, अ, डांस होता है, जब, अ, फसल पक जाती है तब ये उस खुशी में किया जाता है। मटकी, ये बहुत आता है exam में, मटकी सबसे ज़्यादा पूछा गया मध्य प्रदेश से, ये मालवा रीजन का डांस है मटकी, तो ये भी याद रखना है आपको। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है मटकी, ये भी वैसा ही है, इसमें भी सर के ऊपर मटके जो हैं वो बैलेंस करने होते हैं। फिर है नौराता। नौराता को बुंदेलखंड में किया जाता है इसे भी, और इसे जो अनमैरिड लड़कियां हैं वो करती हैं। ऐसा माना जाता है कि जो अविवाहित लड़कियां हैं वो एक अच्छा वर चाहती हैं, तो उसकी चाह में ये किया जाता है। उसके बाद है माच। माच भी बहुत रिपीट होता है, माच भी मालवा में किया जाता है और ये एक तरह का बैले डांस है, मतलब इसको वेस्टर्न डांस एक तरह का कह सकते हो आप, ठीक है ना। तो इनफैक्ट एक वहाँ पे गुरु थे जिन्होंने इसको शुरू किया था माच को, और उन्हें मालवा का शेक्सपियर बोलते हैं। तो ये एक थोड़ा सा वेस्टर्नाइज डांस है, थोड़ा सा इसमें आपको एक पश्चिमी जो झलक दिखेगी। फिर है ग्रीडा। ग्रेडा जो है ये जब राबी फसल, जो विंटर में जो फसल गेहूं वगैरह ये सब जो होती है, ये जब पक जाती है तब ये किया जाता है ग्रेडा। तो ये है ग्रेडा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब छत्तीसगढ़ पे आते हैं। मध्य प्रदेश से अलग हुआ था राज्य छत्तीसगढ़, तो मध्य प्रदेश के ही जो डांस हैं उनकी झलक छत्तीसगढ़ में भी मिलती है और कुछ कॉमन भी हैं, राइट, कुछ कॉमन भी हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ के कुछ अपने विशेष नृत्य भी हैं, जैसे गौर मरिया। वैसे तो गौर मरिया मध्य प्रदेश में भी एक दो जगह किया जाता है, लेकिन मेनली ये छत्तीसगढ़ में किया जाता है। तो गौर मरिया जो है ये बस्तर में किया जाता है। आप जानते हैं बक्सर थोड़ा सा इंसर्जेंट इलाका है, थोड़ा सा नक्सलवाद वहाँ पे है, काफ़ी है इनफैक्ट, तो वहाँ पे किया जाता है। इसे बिसॉन हॉर्न मारिया ट्राइब करती है, बिसॉन हॉर्न मारिया ट्राइब के द्वारा किया जाता है गौर, गौर मारिया नाम का नृत्य, रिचुअलिस्टिक डांस है ये। फिर है सैला। सैला डांस जो है ये फसल पकने के बाद किया जाता है और ये ट्राइबल डांस है। बस इतना याद रखिए, काफ़ी है सैला नृत्य। वैसे मध्य प्रदेश में भी किया जाता है सैला, लेकिन छत्तीसगढ़ में आपको याद करना है। अब रौत नाच, रौत नाच काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसे यादव, यादव करते हैं, जिन्हें यदुवंशी भी बोलते हैं। ऐसा माना जाता है कि भगवान कृष्ण के वो डिसेंडेंट हैं, यानी भगवान कृष्ण से का जो वंश चला आ रहा है वही हैं यदुवंशी। तो यादव लोग करते हैं इसे, और वो भगवान कृष्ण को अपनी जो भक्ति है वो दिखाने के लिए करते हैं रौत नाच। ये काफ़ी ज़्यादा रिपीट होता है exam में। दो डांस छत्तीसगढ़ के हर exam में आते हैं, एक तो पंथी और एक रौत नाच। तो पंथी भी अगला है, ये नेक्स्ट पंथी। देखिए पंथी को सतनामी जो जनजातियां हैं वहाँ पे वो करती हैं। ये यहाँ पे मघी पूर्णिमा के दिन करते हैं। मघी पूर्णिमा वो दिन होता है जिस दिन उनके गुरु, गुरु घासीदास जी का जन्मदिन होता है। आपने गुरु घासीदास नेशनल पार्क सुना होगा, उसका नाम भी गुरु घासीदास जी के नाम पे ही है। तो सतनामी जो समुदाय है, जनजाति आदिवासी जिन्हें कहते हैं छत्तीसगढ़ में, वो करते हैं पंथी नृत्य को। और ये मघी पूर्णिमा के दिन किया जाता है अपने गुरु गुरु घासीदास जी को समर्पित। फिर है सुआ डांस। सुआ डांस एग्जाम में तो नहीं आया, लेकिन याद रख सकते हैं आप। बेसिकली सुआ मतलब होता है तोता, पैरट। तो ये बेसिकली क्या है कि पैरट की तरह बीच में एक तोता रख देते हैं, एक जो पॉट होता है यानी घड़ा, उसमें बीच में एक तोता रख देते हैं, उसके चारों तरफ से सर्कल बना के डांस किया जाता है, तो इसे सुआ डांस बोलते हैं, छत्तीसगढ़ का स्पेशल। फिर है पांडवनी। पांडवनी पांडव से रिलेटेड है। महाभारत में पांडव थे पांच भाई, उनके जीवन को दिखाया जाता है इसमें। तो ये पांडवों के जीवन का वृतांत है, उनका जीवन का अकाउंट है ये पांडवनी नृत्य छत्तीसगढ़ में। फिर दो और हैं, बस आपको नाम याद रखने हैं, झिरलिटी और गेंडी। झिरलिटी और गेंडी। हिमाचल की तरफ आ जाते हैं। हिमाचल में जो आपको याद रखने हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट, जो सबसे ज़्यादा रिपीट होता है वो है नाटी। देखो नाटी जो डांस है ये कई तरह का है। कुल्लू में किया जाता है तो कुल्लूवी नाटी हो गया, शिमला में शिमला वाला नाटी हो गया, किन्नौरी नाटी हो गया, किन्नौर में अलग अलग जगह पे किया जाता है। हिमाचल में उसी हिसाब से इसका नाम हो गया। अलग अलग रीजंस की वजह से किया जाता है, कहीं पे नया साल मनाने के लिए, कहीं पे हार्वेस्ट के लिए, कहीं पर इनफैक्ट शिव भगवान की पूजा करने के लिए भी नाटी को किया जाता है। तो याद रखिए नाटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हिमाचल का। उसके अलावा कुछ और भी हैं, जैसे राक्षस डांस। राक्षस मतलब डेमन, इंग्लिश में बोलते हैं राक्षस को डेमन। किन्नौर में किया जाता है जनरली ये, इसमें मुखौटे का इस्तेमाल भी होता है, तो इसमें मुखौटा पहना जाता है और फिर किया जाता है। इसमें बेसिकली क्या है कि ऐसा माना जाता है कि जो हिमाचल के लोग हैं, जब वो खेती करते थे तो वहाँ पे राक्षस आ जाते थे और वो जो खेत है उसकी फसल बर्बाद कर देते थे। फिर हिमाचल के लोग भगवान की पूजा करते थे और वो राक्षस को दूर भगाते थे, राक्षसी जो दैत्य वाली जो शक्तियाँ हैं उन्हें दूर भगाते थे, इसलिए ये डांस किया जाता है। फिर रोपा घाटी जो है, किन्नौर वाला जो इलाका है, वहां पे ये दो नृत्य किए जाते हैं, डलशोन और चोलांबा। डालशोन और चोलांबा ये दो नृत्य रोपा घाटी में किए जाते हैं। फिर शांड और शबू ये लाहौल वैली में किए जाते हैं। लाहौल स्पीति आपने सुना होगा, लाहौल वैली, तो शांड और शबू। फिर है डांगी। डांगी जो डांस है ये फसल पकने के बाद किया जाता है और ये नैना देवी को समर्पित है, जो नैना देवी की पूजा की जाती है इसमें। उसके बाद है कयांग। कयांग माला, माला को अंग्रेजी में गारलैंड बोलते हैं, ठीक है ना। तो कयांग माला भी एक इंपॉर्टेंट नृत्य है हिमाचल का। गुजरात पे आ जाते हैं। गुजरात में दो तो आपने जरूर सुने होंगे, डांडिया और गरबा। अब डांडिया और गरबा में फर्क क्या है? देखो डांडिया तो नाम से पता चल रहा है, हाथ में डंडी होगी, ये सबके हाथ में डंडी होती है तो वो डांडिया हो गया, ठीक है। डांडिया डांस इसलिए किया जाता है क्योंकि दुर्गा ने वध किया था महिषासुर का। तो डांडिया जब हम नृत्य करते हैं, वैसे तो कोई भी डंडी उठा के आजकल शुरू हो जाता है, लेकिन जो टेक्निकल जो डांस होता है डांडिया, उसमें आ, उसमें माँ दुर्गा और महिषासुर के बीच जो लड़ाई हुई थी वो दिखाई जाती है, ठीक है। और जो डंडी होती हैं वो माँ दुर्गा की तलवार दिखाती है, याद रखिए डांडिया। फिर गरबा, गरबा हम नवरात्रि में करते हैं और गरबा जो है ये शब्द बना गरबा गर्भ से। गर्भ मतलब क्या होता है? एक एक माँ का गर्भ जिसमें बच्चा पलता है, यानी वॉम, अंग्रेजी में जिसे वॉम कहा जाता है। तो इसमें बेसिकली क्या है, एक तरह से जो ट्रेडिशनल गरबा है वो परफॉर्म किया जाता है, जिसमें हम बीच में एक लैंप यानी कि एक रोशनी का एक दिया या कुछ ऐसा रखते हैं, लैंप रखते हैं, और हम उसमें उसके चारों तरफ फिर नृत्य करते हैं। या कई बार ऐसा भी होता है बीच में हम शक्ति जो है, शक्ति माँ, उनको रख देते हैं और उनके चारों तरफ फिर गरबा किया जाता है। तो डांडिया और गरबा लगभग आपको सबको पता ही होगा। लेकिन कुछ और भी हैं, जैसे पढ़ार, इसे पढ़ार कम्युनिटी करती है गुजरात में। फिर है हुडो। हुडो डांस को जो भरवाड़ ट्राइब है वो करती है, जो कि जो पशु पालते हैं, शेपर्ड हैं, शेपर्ड, शेपर्ड समझते हैं, शेपर्ड मतलब जो मवेशी पालते हैं उन्हें शेपर्ड कहते हैं, तो वो समुदाय करता है हुडो डांस। फिर एक एग्जाम में आता है टिप्पणी। टिप्पणी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसे जूनागढ़ में चोरवाड़ जगह पे किया जाता है, जो कि एक वहाँ पे जगह है, शहर है चोरवाड़, वहाँ पे किया जाता है। इसमें डंडियों का इस्तेमाल होता है, ठीक है, डंडियों का इस्तेमाल होता है। और ये टिप्पणी क्यों किया जाता है? क्योंकि ये कोस्टल एरिया में किया जाता है, कोस्टल जो समुद्र के नज़दीक है। तो ऐसा माना जाता है इसे जो मछुआरे महिलाएं हैं वो करती हैं, जो जिनके पति मछली पकड़ने के लिए जब चले जाया करते थे दूर दूर, नाविक थे, तो वो घर नहीं आते थे बहुत समय तक, तो ये महिलाएं बोर हो जाती थी, और जब ये बोर हो जाती थी तो ये मिलके नृत्य करती थी, जिसे टिप्पणी कहा जाता है। इसमें जो डंडी हैं वो कुछ महिलाएं जो फर्श है उस पर डंडियों से प्रहार करती हैं, आवाज़ निकालती हैं, और कुछ हैं उनके उनका समर्थन करती हैं, फिर डांस करती हैं। तो ये है टिप्पणी नृत्य, गुजरात का बहुत ही फेमस। असम पे आ जाते हैं। देखो असम में सबसे इंपॉर्टेंट है बिहू, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, इसको बाद के लिए रख देते हैं, लेकिन पहले जो और हैं तो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है जिसे बोलते हैं बगुरुम्बा। बगुरुम्बा को बोडो करते हैं। असम में जो बोडो हैं, जो बोडो लैंड की मांग भी कर रहे हैं बहुत टाइम से, तो बोडो करते हैं इस नृत्य को। ये नृत्य विषुव संक्रांति यानी कि 15 अप्रैल के आसपास किया जाता है। 15 अप्रैल को असम का नया साल भी होता है, ये आपको याद होगा, जो नया साल होता है। और इसमें गौ माता की पूजा की जाती है और बाद में जो बच्चे हैं वो अपने माँ बाप के पैर छूते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं। तो ये है बगुरुम्बा। उसके बाद भोरताल। भोरताल वहाँ के बारपेटा जिले में किया जाता है। इसमें जो डांसर होते हैं उनके पास सिंबल होते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बजाने के लिए जो ये पीतल के बर्तन है हाथ में, इन्हें सिंबल बोलते हैं और इनको बजाया जाता है और डांस करते वक्त। तो ये है भोरताल। फिर है ओजापल्ली, बस नाम याद रखिए, ये वाला जो डांस है ये है ओजापल्ली। एक है झूमुर, ये झूमर नहीं है झारखंड वाला, ठीक है, ये घूमर नहीं है राजस्थान वाला, ये झूमुर है। इसे चाय, जो असम आप जानते हैं चाय की खेती बहुत ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा भारत में चाय असम में होती है। तो जो चाय के समुदाय में है, जो चाय टी कम्युनिटी यानी कि जो चाय के बागानों में काम करते हैं लोग, वो इसको करते हैं, इसको बोलते हैं झूमुर।
अब बिहू पे आ जाते हैं। देखो बिहू जो है असम का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे फेमस डांस है। बिहू भी तीन तरह का होता है। एक होता है रोंगाली या बोहाग बिहू, दूसरा होता है कोंगाली या कटी बिहू, और तीसरा होता है भोगाली या मग बिहू। और तीनों अलग अलग टाइम पे और अलग अलग कारणों की वजह से किया जाता है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आपको बताता हूँ कैसे। सबसे पहले आते हैं रोंगाली या बोहाग बिहू। ये अप्रैल में किया जाता है और ये जो वसंत ऋतु का आगमन जब होता है पंद्रह अप्रैल के आसपास, तब ये किया जाता है, गर्मियों से जस्ट पहले। तो और नया साल भी होता है जो भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से मनाया जाता है। ठीक है, केरल में उसे विशु बोल देते हैं, तमिलनाडु में पुथांडू बोल देते हैं। तो अलग अलग नाम से, अलग अलग नाम से इसे जो नया साल है लोग मनाते हैं। उस नए साल को असम में बोलते हैं रोंगाली या बोहाग बिहू। ये है बोहाग बिहू। ठीक है, नया साल आता है, रोंगाली या बोहाग बिहू। अब आते हैं दूसरे पे, जिसे बोलते हैं कोंगाली या कटी बिहू। ये कोंगाली वर्ड मतलब कंगाली। कंगाली मतलब होता है जब आपके पास पैसा बिल्कुल नहीं होता, आप गरीब हो जाते हैं, उसे बोलते हैं कंगाली। तो कंगाली वो वहां की भाषा में हो गया कोंगाली। बेसिकली अक्टूबर में मनाया जाता है। ये वो टाइम होता है जब खाने पीने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि ये फसल बोने का सीजन होता है, काटने का नहीं। ये अक्टूबर की बात हो रही है, याद रखिए। ये फस, ये वो टाइम है जब आप नई फसल को बोते हैं असम में। तो इस वक्त उतना ज़्यादा खाने पीने के लिए नहीं होता, तो इसको कैसे सेलिब्रेट करते हैं? इसमें बस रात के समय या इवनिंग के समय दिया जला देते हैं घर के बाहर खेतों में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये महिलाएं जो हैं ये दिया जला के और ये पूजा कर रही हैं। ये हैं कटी बिहू, इसे कटी बिहू या कोंगाली बोलते हैं। कोंगाली अब समझ में आ गया क्यों बोलते हैं। तीसरा है भोगाली या मग बिहू। ये जनवरी फरवरी में मनाया जाता है। भोग मतलब क्या होता है? भोग मतलब होता है प्रसाद, यानी काफ़ी एंजॉयमेंट किया जाता है इसमें, क्योंकि फसल पक जाती है। चाहे जो जो असम में है, असम की जो वैलीज़ हैं जहाँ पे अलग अलग तरह की खेती होती है, बहुत सारी अलग अलग तरह की फसलें होती हैं, तो वहाँ पे फसल जब पक जाती है तो हार्वेस्ट फेस्टिवल है, सेलिब्रेट का टाइम है। ये बिल्कुल उल्टा है कटी बिहू से। तो कटी बिहू में खाने के लिए उस वक्त कुछ नहीं है, फसल अभी बोई है, अभी कुछ वो नहीं है, लेकिन मग बिहू या भोगाली एकदम उल्टा है। तो इसमें भोग किया जाता है, भोगाली मतलब भोग। तो ये है भोगाली या मग बिहू, जनवरी फरवरी के आसपास आता है। और ये आप यहाँ पे देख सकते हैं फसल पक चुकी है। जैसे हाँ, जैसे हमारे उत्तर भारत में होता है कि जब गेहूं है उसे होली के आसपास जब जो होली के दिन उसको जलाया भी जाता है और नया अन्न खाया जाता है, वैसा ही कुछ है ये भोगाली या मग बिहू। तो बिहू क्लियर है तीन तरह का। अब आते हैं ओडिशा। देखो ओडिशा जो है वहाँ पे भी कई तरह के नृत्य हैं जो एग्जाम के लिए तो सुपर इंपॉर्टेंट हैं। इनफैक्ट सबसे ज़्यादा ओडिशा के ही हैं जो आपको पढ़ने हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं गोटीपुआ। गोटीपुआ जो है ऐसा मानते हैं कि इसी से उत्पत्ति हुई ओडिसी की। ओडिसी लेकिन एक classical dance है, ठीक उसी तरह जिस तरह आसाम में सतरिया होता है, सतरिया भी classical dance है, इसलिए हमने यहाँ नहीं पढ़ा, उस वीडियो में पढ़ा था classical वाले में। तो गोटीपुआ ऐसा माना जाता है कि ये इसी से उत्पत्ति हुई ओडिसी नृत्य की।
इसमें बहुत चुस्ती चाहिए, बहुत एक्रोबैटिक मूव्स होते हैं और इसलिए इसे यंग लड़के करते हैं, बहुत ही कम उम्र के लड़के करते हैं। और याद रखिए, ये लड़के अपने आप को लड़की की पोशाक में डालते हैं। अब ये जो आप देख रहे हैं ये ये गोटी पुआ हो रहा है, लेकिन ये जो लड़कियां, आपको लग रहा होगा लड़कियां, ये लड़कियां नहीं है, लड़के हैं, इन्होंने लड़कियों की पोशाक पहनी हुई है। तो ये उड़ीसा में पुरी में किया जाता है और रघुराजपुर में किया जाता है, दो जगह पे किया जाता है गोटी पुआ। उसके बाद है छौ। छौ हम देख चुके हैं, मयूरभंज वाला छौ उड़ीसा में भी, तो उसमें हम अलग से नहीं पढ़ेंगे, लेकिन आपको बता दूं इसमें क्या किया जाता है। ओडिशा में आपने पाइका विद्रोह सुना होगा, पाइका रिबेलियन। देखो, अभी तक तो लोग ये मानते थे कि अट्ठारह सौ सत्तावन की जंग भारत में पहली जंग थी, नहीं, उससे 40 साल पहले 1817 में पाइका विद्रोह हुआ था उड़ीसा में, उसको भारत की पहली जंग बोलते हैं। तो इसमें क्या था बेसिकली, जो पाइका लोग होते थे, जो वॉरियर थे, जो जिनका काम था रक्षा करना, वो आ, ऐसा माना जाता है कि वो मयूरभंज में इस नृत्य को किया करते थे। मतलब एक तरह से वो अपने आप को तैयार किया करते थे लड़ाई के लिए। तो उसी तैयारी को आज दिखाया जाता है मयूरभंज छौ करके, याद रखिए, ठीक है, मयूरभंज छौ। और एक पाइका मैंने आपको बताया था नृत्य झारखंड में भी, वो भी याद रखना है, ठीक है। तो पाइका डांस पूछें तो वो झारखंड का है, और छौ डांस पूछें तो वो मयूरभंज का है, और झारखंड में सरायकेला का है, और पुरुलिया का तो है ही। फिर है घुमुरा। घुमुरा किया जाता है कालाहांडी में, वेस्टर्न ओडिशा कालाहांडी में किया जाता है। बस आप याद रखिए, ये जो है नीचे फोटो, ये घुमुरा की है। उसके बाद है रनप्पा। रनप्पा में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो पुरुष और महिलाएं हैं डंडियों के ऊपर खड़े हैं, स्टिल्ट बोलते हैं जिन्हें, तो ये स्टिल्ट सहारा लिया हुआ है डंडियों का। गंजम में किया जाता है मेनली, और इसमें भगवान कृष्ण का जो बचपन है वो दिखाया जाता है परफॉर्म करके, रनप्पा। फिर है चैती घोड़ा। अब कच्ची घोड़ा आपने देखा था पहले, वो अलग था, ये है चैती घोड़ा। चैती घोड़ा में भी वही है, इसमें ये मछुआरे करते हैं इसे, और इसमें ये घोड़े वगैरह पहन लेते हैं, उनके बीच में फिर वो उस तरह से किया जाता है। ये डमी हॉर्स का इस्तेमाल किया जाता है। फिर है दलखई, संबलपुरी डांस है, ये संबलपुर में किया जाता है मेनली दलखई। दलखई कई सारे ओकेजन पे किया जाता है, जैसे नुआखई फेस्टिवल आता है तब किया जाता है, दशहरा में किया जाता है, दुर्गा पूजा में किया जाता है। इसमें जो अविवाहित लड़कियां हैं, यानी अनमैरिड यंग वुमेन, जिनको कुंवारी बोलते हैं, तो वो इसको करती हैं दलखई को ग्रुप बनाकर। फिर उड़ीसा में एक है दंड नाट। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है दंड नाट, क्योंकि इसमें अपने आप को दंड दिया जाता है। भगवान शिव की आराधना करने के लिए अपने आप को दंड दिया जाता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ये लोग ऐसे लेट गए हैं, और ये लेट गए हैं और कुछ लोग इनके ऊपर से चल के जाएंगे, तो इनको दंड मिलेगा, इनके शरीर को दंड मिलेगा। तो इसमें भगवान शिव की भक्ति की जाती है। ये गंजम में किया जाता है, जो उस समय कलिंग एम्पायर का एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया था। फिर है मेदनाच। मेदनाच में भी मुखौटों का इस्तेमाल होता है और ये कोस्टल उड़ीसा में किया जाता है। कोस्टल उड़ीसा में इसमें आ, कई तरह के मुखौटों का इस्तेमाल इसमें भी किया जाता है। शुरू करते हैं अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश का जो सबसे इंपॉर्टेंट जो तीन चार डांस हैं, जैसे बार्डो छम बहुत रिपीट होता है, बार्डो छम, लायन एंड पीकॉक डांस। तो लायन एंड पीकॉक डांस से स्टार्ट करते हैं। ये जो डांस है ये मोनपा ट्राइब मनाती है तवांग एरिया में। तवांग जो कि सबसे वेस्ट में पड़ता है अरुणाचल के, वहाँ की जो मोनपा ट्राइब है वो सेलिब्रेट करती है इस डांस को करके, लायन एंड पीकॉक डांस। और जो भी folk dance होते हैं इनका पर्पज मेनली एंटरटेनमेंट होता है, बस ये ध्यान रखिए। जो लोक गीत होते हैं, फोक सॉन्ग्स होते हैं या जो फोक डांस होते हैं, ये एंजॉय या सेलिब्रेशन के लिए किए जाते हैं। फिर है पासी कॉन्की डांस, ये भी इंपॉर्टेंट है। पासी कॉन्की, पासी कॉन्की जो डांस है ये आदि ट्राइब करती है। तो अरुणाचल प्रदेश की जो ट्राइब्स हैं इसमें आपको वो भी इनडायरेक्टली आप कवर कर रहे हैं। वैसे हम ट्राइब्स पे अलग वीडियो भी बनाएंगे, लेकिन इसमें इनडायरेक्टली आप एक तरह से ट्राइब्स भी जो है उनसे अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं। सो पासी कॉन्की जो डांस है ये आदि ट्राइब का डांस है और ये पासी जो लोग हैं वहाँ पे बेसिकली जो सियांग वैली है वहाँ पे पासी नाम की जगह है, तो वहाँ पे किया जाता है ये, ठीक है, आदि ट्राइब इसको करती है। उसके बाद है पोपिर डांस। पोपिर डांस भी इंपॉर्टेंट है। तो ये वहाँ की जो ट्राइब्स हैं, गालो ट्राइब्स, वो करती हैं। और बेसिकली जो गैलोज का जो बिलीफ है गॉड में वो काफ़ी ज़्यादा है, तो उसको दर्शाने के लिए पोपिर डांस किया जाता है। फिर है बार्डो छाम, बहुत ज़्यादा आता है बार्डो छाम exam में। ये folk dance है, अगेन ये वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है मेनली, राइट। और इसमें गुड और इविल वो दिखाए जाते हैं। जैसे आप किसी भी स्टोरी को देखेंगे तो उसमें एक गुड होता है और एक इविल होता है, तो ये उसको डिनोट करता है बार्डो छाम। उसके बाद हम बात करते हैं कुछ और डांस जो उतने exam में आए नहीं है लेकिन आ सकते हैं, जैसे अजी लमू। अजी लमू मोनपा ट्राइब करती है, ये ग्रुप डांस होता है जनरली अजी लमू। नेक्स्ट है चलो डांस। चलो डांस जो है ये भी एक नॉक्ट ट्राइब है वहाँ पे, नॉक्टे ट्राइब, उसका folk dance है। और ये तीन दिन तक एक फेस्टिवल चलता है वहाँ पे जिसको बोलते हैं लोकू फेस्टिवल। तो लोकू फेस्टिवल में चलो डांस किया जाता है। नेक्स्ट है हीरी खानिंग डांस। हीरी खानिंग डांस अरुणाचल की अपतनी ट्राइब करती है। अपतनी ट्राइब जो है वो करती है आ, ये डांस जिसका नाम है हीरी खानिंग डांस। नेक्स्ट है पोनंग। पोनंग काफी exam में आता है पोनंग, और आप देख सकते हैं इसलिए मैंने इसका कलर ब्लू किया है यहाँ पे। तो पोनंग डांस जो है ये काफी पॉपुलर है। इनफैक्ट सबसे कॉमन वहां का जो फोक आर्ट है वो है पोनंग। पोनंग डांस जो है ये आदि कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है। तो अब आपको पता है कि अरुणाचल में आदि है या अपतानी है, ये सारे कम्युनिटीज हैं, मोनपे है, तो ये ट्राइब भी आपके साथ साथ याद होते चलेंगे। फिर है बुइया डांस। बुइया डांस बेसिकली इसमें दो होते हैं, एक बुइया और एक नुइया, ठीक है, दो होते हैं। तो बुइया डांस जो है वो तो एंटरटेनमेंट के लिए होता है और नुइया वाले जो है वो पुजारी करते हैं, प्रीस्ट करते हैं। तो ये जो बुइया डांस है ये दिगारू मिशमी करते हैं।
नेक्स्ट है वांचो। वांचो डांस जो है ये फेस्टिवल्स पे किया जाता है और ये वहाँ पे पटकई हिल्स जो लॉन्गडिंग डिस्ट्रिक्ट में है वहाँ पे किया जाता है। अब हम आते हैं बिहार के डांस पे। तो बिहार के जो सबसे इंपॉर्टेंट वाले हैं उनमें जैसे विदेसिया डांस, विदेसिया सबसे पॉपुलर डांस है बिहार का, विदेसिया। और ऐसा माना जाता है कि इस डांस को शुरू करने में जो सबसे बड़ा रोल था, अहम किरदार निभाया, वो निभाया भिखारी ठाकुर ने। और इसको इन, इस डांस का फादर बोलते हैं। और समाज में जो कुरीतियाँ चल रही थी उसके बारे में आवाज़ उठाने के लिए ये शुरू किया गया था विदेसिया डांस। उसके बाद है फगुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है फगुआ डांस। फगुआ डांस भी जो है ये होली पे किया जाता है एक्चुअली, फगुआ डांस होली पे किया जाता है, बिहार में काफ़ी पॉपुलर है। नेक्स्ट है झुमरी। ये जैसे गुजरात में गरबा होता है उसी की तरह बिहार में होता है झुमरी, तो ये झुमरी डांस भी जो है बिहार में किया जाता है। उसके बाद है जट जटिन, ये बहुत ज़्यादा exam में आता है, ऑलमोस्ट हर exam में आता है जट जटिन डांस जो है। ये सबसे पॉपुलर डांस है नॉर्थ बिहार का, खास तौर पे मिथिला और कोसी जो रीजन है वहाँ का। आ, इसको जो मैन और वुमेन है दोनों करते हैं जट जटिन को। उसके बाद है झिझियान डांस। झिझियान डांस जो है ये भी पॉपुलर है बिहार में, रिचुअलिस्टिक डांस है। और झिझियान डांस तब करा जाता है जब बारिश नहीं होती, तो बारिश को बुलाने के लिए, देवताओं को खुश करने के लिए किया जाता है, भगवान इंद्र को खुश करने के लिए रेन डांस बोलते हैं इसे, झिझिया डांस। फिर कुछ और भी हैं जैसे दोमकाच। दोमकाच जो हैं ये महिलाएं करती हैं और शादी से पहले करती हैं और ये दूल्हे के घर में करती हैं, ठीक है। ये मिथिला और भोजपुर में काफ़ी फेमस है। फिर है कजरी, कजरी डांस। कजरी डांस जो होता है ये श्रावण के महीने में किया जाता है जब मानसून स्टार्ट होती है, और ये जो भोजपुरी स्पीकिंग बेल्ट है बिहार की वहां पे किया जाता है। नेक्स्ट है सोहार। जब बच्चा पैदा होता है घर में तो सोहार किया जाता है, खास तौर पे जो मेल चाइल्ड होता है तब किया जाता है सोहार डांस। अब बात करते हैं गोवा के folk dance की। तो गोवा का जो सबसे फेमस है वो है ढालो। ढालो डांस जो है महिलाएं करती हैं और अपने घर पे कोई बुरी नज़र ना पड़े, अपने घर को प्रोटेक्ट करने के लिए डांस किया जाता है। और लगभग एक हफ्ते का जो पीरियड है जब विंटर स्टार्ट होते हैं तब ये किया जाता है ढालो। फिर है कुनबी। कुनबी बहुत पॉपुलर है गोवा का डांस कुनबी। ये समाज में जो बुराइयां हैं, समाज में जो थीम चलते हैं वो दिखाए जाते हैं इसमें, और कई सोशल ओकेजन्स पे किया जाता है कुनबी। फिर है लैंप डांस। लैंप डांस जिसको हम दिवलियांची नाच बोलते हैं, तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं दिवलियांची नाच। दिवलियांची नाच जो है वो यहाँ पे देख सकते हैं आप, इसमें जो गोवा में एक फेस्टिवल होता है शिगमो, शिगमो फेस्टिवल पे किया जाता है। इसमें महिलाएं जो हैं अपने सर के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें बैलेंस करती हैं, अलग अलग तरह के जो ब्रास के बने हुए यानी पीतल के बने हुए दिए वगैरह बैलेंस करती हैं, तो इसको बोलते हैं दिवलियांची नाच। फिर फुगड़ी डांस। फुगड़ी डांस बहुत ज़्यादा कॉमन है गोवा में और ये गणेश चतुर्थी वगैरह पे किया जाता है कोंकण रीजन में, तो फुगड़ी डांस जो है गोवा और बाकी जो कोंकण एरिया है उसमें भी किया जाता है। फिर है शिगमो। शिगमो फेस्टिवल होता है तो उसमें जो डांस होता है वो किया जाता है, वो है शिगमो। ये ट्रेडिशनल डांस है गोवा का। ये सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फुगड़ी, शिगमो, कुनबी, दिवलियांची नाच और ढालो।
इसके अलावा देखनी भी एग्जाम में काफ़ी बार आ चुका है, देखनी डांस, ये भी गोवा डांस, गोवा का डांस है। और जो देखनी वर्ड होता है इसका मतलब कोंकणी में होता है ब्यूटी, राइट, कोंकणी गोवा की भाषा है। तो देखनी डांस जो है ये महिलाएं और बच्चियां, किशोरियां करती हैं सिर्फ। इसमें भी कई तरह के जो ऑयल वगैरह के जो लैंप हैं, दिए वगैरह जो हैं वो कैरी किए जाते हैं। फिर एक गोवा का एक और डांस है, ये भी शिगमो फेस्टिवल में किया जाता है, जिसको बोलते हैं मोरुलेम। मोरुलेम भी शिगमो फेस्टिवल में किया जाता है। और मोरुलेम को मोरुलेम क्यों बोलते हैं? मोर मतलब होता है पीकॉक, राइट। तो मोरुलेम का मतलब जो है कोंकणी भाषा में वो है मोर। तो एक तरह का ये पीकॉक डांस है जो गोवा में किया जाता है। अब बात करते हैं कर्नाटका की। तो कर्नाटका में जैसे डोलू कुनीता बहुत आता है, यक्षगण तो हर एग्जाम में आता है, ठीक है। तो कर्नाटका के जो सबसे इंपॉर्टेंट डांस हैं उसमें यक्षगण। यक्षगण बेसिकली एक सिर्फ डांस ही नहीं है, बहुत बड़ा थिएटर होता है, बहुत मैसिव, बहुत बड़े लेवल पे किया जाता है यक्षगण। तो यक्षगण वहाँ के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है, कोस्टल कर्नाटका में भी किया जाता है और इंटीरियर कर्नाटका में भी किया जाता है, यानी उडुपी डिस्ट्रिक्ट, दक्षिण कन्नड़, उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट, शिमोगा, चिकमंगलूर, इन सब एरिया में किया जाता है। इनफैक्ट केरल के कासरगोड में भी किया जाता है, क्योंकि कासरगोड का बॉर्डर कर्नाटका से लगता है और कासरगोड में लोग कन्नड़ भी बोलते हैं। सो ये बहुत एक बड़े लेवल पे यक्षगण होता है वहाँ पे, मतलब ड्रेसअप से लेके और नाट्य से लेके डांस से लेके, तो यक्षगण तो आपको बहुत अच्छे से याद करना है। फिर डोलू कुनीता, एक्चुअली कुनीता डांस जो होते हैं ये कई तरह के होते हैं। द वर्ड कुनीता का मतलब डांस होता है कन्नड़ भाषा में, तो कई तरह के कुनीता होते हैं, डोलू कुनीता, गौरव कुनीता, कांगाडिल्लो कुनीता, सोमन्ना कुनीता, सुगी कुनीता, पूजा कुनीता इत्यादि। लेकिन आपको जो याद रखना है वो है डोलू कुनीता, ठीक है, डोलू कुनीता। ये एग्जाम में डोलू कुनीता पे बस मैंने क्वेश्चन देखा है, बाकी कुनीता मैंने क्वेश्चन तो नहीं देखे, आप याद रखना चाहें तो रख सकते हैं। बाकी अगर आपको सिर्फ कुनीता भी याद है तो भी काफी है मेरे ख्याल से। और उसके बाद है गरुड़ी गोम्बे। गरुड़ी गोम्बे जो है बैम्बू स्टिक, बेसिकली इसमें क्या है, जो महिलाएं होती हैं वो अपने आप को गुड़िया, जो डॉल सूट्स होते हैं बहुत बड़े बड़े बैम्बू स्टिक के बने हुए, उनसे एड ऑन करती हैं, सजती हैं। और गरुड़ी गोम्बे का मतलब ही होता है मैजिकल डॉल, यानी जादुई गुड़िया। तो ये कन्नड़ भाषा में गरुड़ी गोम्बे का मतलब होता है मैजिकल डॉल। इस डांस को ततिरिया भी बोलते हैं, ततिरिया जो कोस्टल कर्नाटका है, जैसे उडुपी है, जो भी कोस्टल कर्नाटका है वहां पे इसे ततिरिया भी बोलते हैं। उसके बाद है नागमंडल डांस। नागमंडल डांस में नाग की पूजा होती है, स्नेक वर्शिप, और ये दक्षिण कन्नड़ और उडुपी में किया जाता है, दक्षिण कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट में और उडुपी में। फिर कई तरह के आर्ट वाले डांस हैं, इन्हें कोडावा करते हैं। कोडावा बेसिकली वहां पे एक ट्राइबल ग्रुप है, इनके जो रिचुअल्स हैं काफ़ी अलग तरह के होते हैं, और कोडावा जो हैं अपने आप को एक अलग धर्म भी मानते हैं। हालांकि कर्नाटक की सरकार ने इन्हें अलग धर्म देने यानी माइनॉरिटी रिलीजन का दर्जा देने से मना कर दिया है अभी, लेकिन जैसे लिंगायत को अप्रूव कर दिया था कि लिंगायत को हम एक अलग धर्म बोलेंगे, कोडावास को रिजेक्ट कर दिया गया था। लेकिन कोडावा के अपने डांस होते हैं और सब में पीछे आर्ट लगता है, जैसे कॉम्ब आर्ट हो गया, फिर बोलक आर्ट, उम्मट आर्ट और पीली आर्ट, ठीक है। आर्ट वाले जो हैं ये सारे कोडावा के डांस हैं।
उसके बाद है कमसले। कमसले जो है ये बेसिकली भगवान महादेश्वर की पूजा के लिए किया जाता है और कमसले का मतलब एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जो पीतल का बना हुआ होता है। तो ये जो डांस है काफ़ी फेमस है, इसे पुरुष करते हैं और ये मैसूर, बेंगलोर वगैरह में किया जाता है। उसके बाद है वीरागासे। वीरागासे भी हिंदू धर्म पे आधारित है और ये दशहरे के समय मैसूर में किया जाता है, वीरागासे। नेक्स्ट है पिल्ली एसा। पिल्ली एसा मतलब होता है टाइगर मास्क। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लोग टाइगर बन के एक तरह से डांस कर रहे हैं, ये उडुपी में किया जाता है। भगवान जो दुर्गा माता है, क्योंकि दुर्गा का वाहन जो है वो टाइगर है, तो इसलिए उनको खुश करने के लिए ये किया जाता है। ज़्यादातर जो माँ दुर्गा की फोटो हैं आप उनमें देखेंगे कि माँ दुर्गा या तो लायन पे सवार हैं या टाइगर पे सवार सवार हैं। उसके बाद जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के जैसे दुमहाल बहुत आता है जम्मू कश्मीर में, तो देखते हैं कौन कौन से आपको पढ़ने हैं। राउफ आता है, राउफ जो होता है फेस्टिवल भी है, डांस भी है। खैर कड डांस, कड डांस इंपॉर्टेंट है। तो कड डांस जो है लोकल पीपल करते हैं इसे, और इसमें जो लोक देवता हैं वहाँ पे उनकी पूजा की जाती है, इनको ग्राम देवता भी कई बार बोलते हैं, कड डांस। उसके बाद है दुमहल। दुमहल सबसे ज़्यादा आता है exam में, दुमहल। ये बेसिकली जम्मू कश्मीर में वतल ट्राइब के द्वारा किया जाता है और ये सिर्फ पुरुष करते हैं इसे। उसके बाद राउफ। राउफ वाला जो है ईद और रमज़ान पे किया जाता है, ठीक है, ईद और रमज़ान पे किया जाता है और ये सबसे फेमस डांस में से है जम्मू कश्मीर के राउफ। फिर है बच्चा नगमा। बच्चा नगमा ये वेडिंग्स पे किया जाता है, बॉयज़ के द्वारा किया जाता है ये सिर्फ, ठीक है, बच्चा नाम से पता चल रहा है बॉयज़ करते हैं इसे। और इसमें बेसिकली जो बॉय होते हैं वो अपने आप को गर्ल्स की तरह ड्रेसअप करते हैं, राइट। तो वो गर्ल डांसर की तरह बॉय अपने आप को ड्रेसअप करता है और उसमें कश्मीरी सॉन्ग्स प्ले किए जाते हैं, बच्चा नगमा। फिर है हाफिज़ा। हाफिज़ा डांस जो है ये भी वेडिंग्स में किया जाता है कश्मीर में, हाफिज़ा। फिर कुछ और हैं जैसे भांड पत्थर। भांड पत्थर ये थिएटर डांस है। और वुआगी नाचुन, वुआगी नाचुन जो है बेसिकली कश्मीरी पंडित जो लड़कियां हैं वो इसमें जो दुल्हन है उसके चारों तरफ घूमकर इसे करती हैं, रंगोली बनाती हैं, डांस करती हैं, तो वो है वुआगी नाचन। अब बात करते हैं केरला। तो केरला में चक्यार कोठू। चक्यार कोठू जो है बेसिकली इसमें जो रामायण और महाभारत की कहानियां हैं नृत्य के समय वो की जाती हैं, ठीक है, चक्यार कोठू वो सुनाई जाती हैं डांस के साथ साथ। नेक्स्ट है थय्यम। थय्यम जो है ये माँ काली की पूजा के समय किया जाता है, ठीक है, माँ काली की जो पूजा है उसके समय किया जाता है थय्यम। तो ये आप देख सकते हैं ये थय्यम है माँ काली, और ये है चक्यार कोठू, चक्यार कोठू। उसके बाद ओटन थुलाल बहुत ज़्यादा आता है, ओटन थुलाल। ओटन थुलाल ये आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखने से लग रहा होगा थोड़ा थोड़ा जैसे कथकली जैसा है। <laughs> तो ओटन थुलाल जो है ये बेसिकली कॉमेडी और पोएटिक डांस है, राइट। ये कुंचा नाम्बियार ने इंट्रोड्यूस किया था और ये जो सबसे फेमस जो मलयाली डांस है उनमें से है ओटन थुलाल।
उसके बाद है थिरुवती करल्ली, थिरुवतिराकल्ली, ये भी डांस है, केरल में किया जाता है। भगवान शिव की पूजा की जाती है तो शिव, शिवरात्रि पे किया जाता है ये डांस, इसको बोलते हैं थिरुवतिराकल्ली, थिरुवतिराकल्ली। उसके बाद है थिरायट्टम। थिरायट्टम जो है ये नॉर्थ केरला में किया जाता है, ठीक है, नॉर्थ केरला में, बस नाम याद रख लो, थिरायट्टम। उसके बाद है डफ मुट्टू। डफ मुट्टू जो है ये मालाबार रीजन में किया जाता है केरल में, साउथ इंडिया में। और इसका नाम जो है डफ मुट्टू, वो बेसिकली एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो, जो बैल की त्वचा और लकड़ी का बना होता है, जिसे डफ बोलते हैं। तो इसके नाम पे डफ मुत्तू होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये बजा रहे हैं ये डफ बजा रहे हैं, डफ इसके नाम पे होता है डफ मुत्तू। फिर केरल के कुछ और हैं जैसे मरगमल्ली, मरगम कल्ली। मरगम कल्ली जो है ये basically Saint Thomas Christian community से करती है इस डांस को। उसके बाद है थिडम्बा नृत्यम, ये नॉर्थ मालाबार के टेम्पल्स में किया जाता है। नेक्स्ट है पड़ायनी। पड़ैनी यानी पड़ैनी भी बोलते हैं इसे। ये एक ट्रेडिशनल folk dance है केरला का, इसमें मास्क पहन के किया जाता है। यहाँ पे आप फोटो देख सकते हैं पड़ायनी। अब आते हैं महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में ढंगारी गजा, ढंगारी गजा जो है ये बहुत फेमस है, ये शोलापुर में किया जाता है ढांगर्स के द्वारा, ठीक है। ढांगर गजा जो है ये भगवान को खुश करने के लिए किया जाता है और उनके ब्लेसिंग्स, उनके आशीर्वाद के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है कोली डांस। कोली डांस जो है इसे मछुआरे करते हैं। कोली डांस जो है मछुआरों की जो कोली फिशरमैन कम्युनिटी होती है उसको करती है कोली डांस। फिर पोवाडस, पोवाडास जो है ये बेसिकली मराठी एक तरह का वो है, छत्रपति शिवाजी महाराज की जो जिंदगी है वो दिखाता है पोवाडा डांस। फिर है लावाणी। लावाणी भी बहुत ज़्यादा exam में आता है। लावाणी का मतलब होता है ब्यूटी, राइट। तो ये ढोलक के बीट्स पे किया जाता है महिलाओं के द्वारा और साड़ी पहन के किया जाता है, नाइन यार्ड साड़ी पहन के किया जाता है लावणी। फिर कुछ और है जैसे पावड़ी नाच। पावड़ी नाच जो है इसे तरफा नाच भी बोलते हैं। ये महाराष्ट्र का काफ़ी रिनाउंड डांस है और ये कोकना ट्राइब्स जो हैं, कोकना ट्राइब्स इसे करती हैं। नेक्स्ट है डिंडी। डिंडी डांस एकादशी के दिन किया जाता है कार्तिक महीने में, राइट। इसमें जो भगवान कृष्ण है उनका बचपन दिखाया जाता है। अब आते हैं वेस्ट बंगाल। जैसे धुनाची जो ना बहुत ज़्यादा आता है, धुनाची डांस जो है बहुत ज़्यादा आता है। बाकी मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से पढ़ने हैं। सबसे पहले रायबंशी। रायबंशी जो है ये बेसिकली एक तरह का मार्शल डांस है, राइट, एक तरह का, और ये बीरभूम, बर्धमान और मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है। इसे सिर्फ मेल्स करते हैं, मार्शल डांस एक तरह का। फिर है धुनाची। धुनाची बहुत ज़्यादा है क्योंकि दुर्गा पूजा पे होता है, या सबसे फेमस है यहाँ का धुनाची। आप देख सकते हैं ये होता है धुनाची, या आपने टीवी पे भी बहुत देखा होगा। और ये है रायबंशी।
उसके बाद है बॉल डांस। बॉल डांस भी आता है, ये बेसिकली वैष्णव और सूफी प्रभाव देखा जाता है इसमें, तो उन्हीं के एलिमेंट्स इसमें दर्शाए जाते हैं बॉल डांस में। फिर है गंभीर डांस। गंभीर डांस जो है ये इसमें बेसिकली गंभीर एक तरह का सॉन्ग होता है, तो उसके ऊपर किया जाता है ये, राइट। इसमें दो मेन डांसर होते हैं और एक नाना का रोल करता है और एक उसके नाती का रोल करता है, ठीक है। नाना, नाना की या नाना आप समझते ही हैं, आपकी मदर के जो फादर हैं उनको नाना बोलते हैं और आप नाती हो गए उनके, तो नाना और नाती जो है इसमें दो डांसर होते हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं गंभीर डांस, ये इंपॉर्टेंट है। फिर है झुमैर। झुमैर वेस्ट बंगाल में किया जाता है, ये हार्वेस्ट जब फसल कटती है उस समय किया जाता है झुमैर। झुमैर को झूमर से कंफ्यूज मत करना, आगे बताऊंगा हरियाणा में झूमर किया जाता है, और झूमर को घूमर, घूमर होता है जो राजस्थान में किया जाता है। आपने गाना सुना होगा घूमर घूमर, जो फिल्म आई थी वो नाम नहीं याद आ रहा मुझे, शायद पद्मावती फिल्म थी शायद। खैर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद डोमनी डांस, ये मालदा डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है, ठीक है, डोमनी डांस। फिर है अलकाप। अलकाप ये बेसिकली रूरल डांस है एक बंगाल में, ये बेसिकली मालदा, राजशाही, मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट वगैरह में किया जाता है। तो ये जो फेस्टिवल होता है गजन फेस्टिवल ऑफ शिवा, उस पर किया जाता है अप्रैल में। अब आते हैं आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में बहुत ज़्यादा डांस हैं, आपको पढ़ने बस थोड़े ही हैं। तो इसमें विलासिनी नाट्यम, विलासिनी नाट्यम जो है ये आंध्र प्रदेश से है और इसे दरबार में जो दरबार में किया जाता था इसे, ठीक है, तेलुगु ओरिजिन का डांस है ये विलासिनी नाट्यम। फिर है वीर नाट्यम। वीर नाट्यम जो है इसे बोलते हैं डांस ऑफ द ब्रेव. वीर मतलब होता है ब्रेव, राइट। तो ये भी आंध्र प्रदेश में किया जाता है, भगवान शिव के सम्मान में किया जाता है। उसके बाद है ढिमसा। ढिमसा बहुत आता है। ढिमसा इसमें हर उसके उम्र के लोग करते हैं, young, old, man, women. Generally इसे वाल्मीकि, बागाटा, खोंड और कोटिया ट्राइब्स करते हैं, जो अराकू वैली में रहते हैं विशाखापट्टनम में, वो करते हैं ढिमसा। फिर है लंबड़ी। लंबड़ी जो है इसमें रोजमर्रा की जो जिंदगी जिंदगी के कार्य होते हैं वो दिखाए जाते हैं। लंबाड़ी बंजारे करते हैं, ठीक है, जो सेमी नोमेडिक ट्राइब होते हैं वो करते हैं। उसके बाद है कोला नल्लू। कोला नल्लू जिसे कोलट्टम भी बोलते हैं, स्टिक डांस है ये, राइट। ये सबसे पॉपुलर डांस में से है आंध्र के, राइट। इसको कोला नल्लू बोलते हैं और ये विलेजेस में किया जाता है। और जैसे गुजरात में डांडिया होता है, उसमें भी तो डंडी होती है स्टिक, उसी तरह से आंध्रा में जो होता है वो होता है कोला नल्लू। फिर है बुरा कथा। बुरा कथा जिसे ये बेसिकली स्टोरी टेलिंग होती है, कथा मतलब होता है स्टोरी, तो स्टोरी सुनाई जाती है इसमें आंध्र प्रदेश तेलंगाना में किया जाता है ये बूढ़ा कथा। इसमें हिंदू धर्म की और समाज से जुड़ी हुई जो मुद्दे हैं उन पर कहानियां सुनाई जाती हैं। उसके बाद है बूटा बोमल्लू। बूटा बोमल्लू जो है ये वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट में किया जाता है मेनली। और बूटा बोमल्लू का मतलब होता है बास्केट टॉयज, खिलौने जो लकड़ी के बने होते हैं या सूखी घास के बने होते हैं या गोबर के बने होते हैं, तो उसको बोलते हैं बूटा बोमल्लू। उसके बाद है भामा कल्पम। भामा कल्पम जो है ये भी एक इंपॉर्टेंट डांस है। बेसिकली ये सत्यभामा के अराउंड किया जाता है, सत्यभामा, राइट। उसके बाद है थोलू बोमालट्टा। थोलू बोमालट्टा का मतलब होता है जो लेदर के बने हुए जो कठपुतलियां होती हैं, तो एक तरह का कठपुतली डांस होता है ये थोलू बोमालट्टा। उसके बाद है तपेटा गुल्लू। तपेटा गुल्लू जो है श्रीकाकुलम और विजयनगरम में किया जाता है। ये एक डिवोशनल डांस है, ये जिसमें बेसिकली जो इंद्र देवता हैं, जो रेन गॉड हैं, उन्हें खुश करने की कोशिश की जाती है। अब तेलंगाना की बात करते हैं। तेलंगाना में पेरिनी शिवा, पेरिनी शिव तांडवम, शिव तांडव जो होता है ना, तो वो पेरिनी शिव तांडव किया जाता है और ये ज़्यादातर मेल्स के द्वारा किया जाता है। इसे डांस ऑफ वॉरियर बोलते हैं। जो वॉरियर होते हैं, जो योद्धा होते हैं, वो करते हैं। तो ये काकाटिया वंश का डांस था, काफी इंपॉर्टेंट है पेरिनी शिव तांडव तांडवम। हरियाणा, हरियाणा में सांग बहुत पूछते हैं, झूमर बहुत पूछते हैं। तो झूमर, झूमर को हरियाणवी गिद्दा भी बोलते हैं। और झूमर बेसिकली एक पहनते हैं जो उसे झूमर बोलते हैं, एक तरह का ऑर्नामेंट होता है, एक तरह का आभूषण होता है। काफ़ी ट्रेडिशनल डांस है हरियाणा में, यंग लड़कियां करती हैं और जनरली मैरी लड़कियां करती हैं, यंग लड़-, यंग मैरी लड़कियां करती हैं इसे। तो झूमर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। झूमर को राजस्थानी घूमर से कंफ्यूज मत करना। फिर है गुग्गा डांस। गुग्गा डांस भी हरियाणा में किया जाता है मैन के द्वारा। नेक्स्ट है डफ डांस। डफ डांस जो होता है सीजनल डांस है, किसान करते हैं इसे, जब फसल अच्छी हो जाती है तो डफ डांस वहां पे किया जाता है। लूर, लूर डांस जो होता है वो लड़कियां करती हैं, फागुन के महीने में करती हैं। फाल्गुन का महीना जो, जिसे हम बसंत ऋतु बोलते हैं, स्प्रिंग जब आ जाता है तो ये किया जाता है और ये हरियाणा में होली पे किया जाता है। फिर है धमाल, ये भी फाल्गुन के महीने में किया जाता है और ये बस आप नाम याद रख लो, धमाल। उसके बाद ये कहाँ किया जाता है? ये महेंद्रगढ़, झज्जर वगैरह में किया जाता है। फाग, फाग डांस जो है ये भी फाल्गुन के महीने में किया जाता है। सांग, सांग बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है, हालांकि मैंने इसमें ब्लू कलर नहीं किया लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। सांग, सांग डांस जो होता है इसमें लोक कथाएं सुनाई जाती हैं, धर्म की कथाएं सुनाई जाती हैं। उसके बाद है खोरिया। खोरिया डांस सेंट्रल हरियाणा में किया जाता है, खोरिया। अब बात करते हैं पंजाब। पंजाब में एक मार्शल आर्ट भी होती है जिसे गटका बोलते हैं। ये भी आया हुआ है क्वेश्चन कि गटका मार्शल आर्ट जो होती है ये कहाँ की होती है? पंजाब की, ये भी याद रखिए। भांगड़ा सब जानते ही हैं, भांगड़ा किसको नहीं पता, भांगड़ा बैसाखी में किया जाता है, वैसे कभी भी कर लो। फिर गिद्दा, गिद्दा जो होता है ये वेस्ट पंजाब से ओरिजिनेट हुआ था, तो गिद्दा और भांगड़ा ये दोनों काफी पॉपुलर हैं। उसके बाद सम्मी डांस, सम्मी डांस ट्राइबल जो है पंजाब के वहां वो करते हैं सम्मी डांस। और उसके बाद किकली डांस, किकली डांस जो है ये एक तरह का खेल ज़्यादा है डांस के, के मुकाबले, यंग लड़कियां करती हैं किकली डांस। जागो डांस, जागो का मतलब होता है वेकअप, तो इसमें बेसिकली क्या है कि ये काफ़ी पॉपुलर डांस है और शादी ब्याह में किया जाता है ये जागो डांस। लुड्डी, लुड्डी डांस भी पंजाब में किया जाता है, मर्द करते हैं ज़्यादातर, इसे मैन करते हैं। उसके बाद है तियान, तियान पंजाब में किया जाता है, तियान फेस्टिवल होता है तब किया जाता है, ठीक है, तियान।
उसके बाद तमिलनाडु के डांस देखते हैं। तमिलनाडु के कुम्मी, कुम्मी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट है कुम्मी। तो कुछ मतलब डांस तो ऐसे होते हैं जैसे आप स्टेट का नाम बोलोगे तो ऑटोमेटिकली दिमाग में आ जाते हैं, जैसे आप बोलो मिजोरम तो एकदम से दिमाग में आता है चेराओ। तो कुछ डांस इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उनमें से एक है कुम्मी। कुम्मी डांस बहुत ज़्यादा आता है एग्जाम में और महिलाएं करती हैं इसे, तालियां वगैरह बजाई जाती हैं इसमें और गाने चलाए जाते हैं। फिर है काजी अट्टम या कोलट्टम। काजी मतलब होता है स्टिक, अगेन डंडी, तो ये वहाँ का तमिल वाला वर्जन है एक तरह से, मैन और वुमेन दोनों करते हैं इसे। उसके बाद है कवड़ी अट्टम, जिसे बोलते हैं बर्डन डांस, ठीक है। ये इसमें सेक्रीफाइस भी की जाती हैं, ये भगवान मुरुगन को खुश करने के लिए किया जाता है तमिलनाडु में। ये थाई पूसम त्यौहार के वक्त किया जाता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कवड़ी अट्टम। उसके बाद है ओइल अट्टम। ओइल अट्टम मदुरई में किया जाता है। मदुरई जहाँ पे जो है फेमस टेम्पल भी है, मीनाक्षी टेम्पल बोलते हैं उसे, तो वहाँ पे ये मदुरई में किया जाता है। उसके बाद है कारागट्टम। कारागट्टम का मतलब होता है एक मटका, ठीक है। तो ये अगेन जो वहाँ एक देवी हैं, रेन गॉडेस बोलते हैं जिन्हें, अगर उनको खुश करना होता है, मरियम्मन, उनको खुश करने के लिए किया जाता है जिससे बारिश आ जाए। और ये डांस जब किया जाता है सर पे मटका रख के किया जाता है। उसके बाद है बम्बर डांस। बम्बर डांस टेम्पल में किया जाता है, राइट। ये दिए के चारों तरफ किया जाता है, भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है। उसके बाद है चक्कई अट्टम। चक्कई अट्टम में क्या है, बेसिकली लकड़ी के छोटे छोटे जो टुकड़े हैं वो अपनी उंगलियों के बीच में फंसा के उनसे नॉइज की जाती है, उनको बजाया जाता है, ठीक है। तो आठ से दस डांसर करते हैं इसे गोल गोल घूमकर। फिर है कमंडी डांस। कमंडी को कमन पंडिगई भी बोलते हैं। इसमें बेसिकली, इसमें बेसिकली क्या है कि जो, जो भगवान है, गॉड ऑफ लव, मनमड, भगवान ऑफ लव, तो उनको याद करके किया जाता है, ठीक है। ये जो गॉड ऑफ लव हैं, इनको भगवान शिव ने अपने गुस्से में जला दिया था, तो उनको याद किया जाता है कमंडी डांस में। फिर है कई सिलंबू अट्टम। कई सिलंबू अट्टम जो है नवरात्रि के वक्त किया जाता है, फेस्ट, फेस्टिवल के वक्त किया जाता है टेम्पल्स में। फिर है परई अट्टम। परई अट्टम भी एक बेसिकली पहले वॉर्स में यूज़ होता था ये डांस, वॉर्स के समय जाने के लिए, अब लेकिन ये नॉर्मल एक folk dance की तरह, रूरल folk dance की तरह यूज़ होता है। फिर है पुली अट्टम। पुली अट्टम टाइगर डांस बोलते हैं इसे, ठीक है। इसमें जो टाइगर की मूवमेंट्स वगैरह हैं वो साइमुलेट की जाती हैं, जैसे बाघ होता है उसकी मूवमेंट होती है वो साइमुलेट की जाती है। उसके बाद है पोइकल कुतिरई अट्टम, यानी इसे नकली घोड़ा, आर्टिफिशियल हॉर्स डांस बोलते हैं। इसे घोड़ा नहीं होता, घोड़े की तरह वो पहन लेते हैं, उस तरह से इसमें जो है फेस्टिवल्स में पूजा की जाती है। तो ये आप देख सकते हैं, ये घोड़े की तरह ड्रेसअप हो गए यहाँ पे, पोइकल कुथिरई अट्टम, आर्टिफिशियल हॉर्स, और ये पुली अट्टम है, पुली मतलब यहाँ पे टाइगर। उसके बाद है विल्लू पट्टू। विल्लू पट्टू में कहानियां सुनाई जाती हैं, म्यूजिकल स्टोरी टेलिंग होती है। नेक्स्ट है शट्टम। शट्टम जो है भगवान जो पेरुमल हैं, महाविष्णु, उनकी, उनको समर्पित है। उसके बाद है ऑयल कुम्मी। जैसे कुम्मी था, अब ये ऑयल कुम्मी है। ऑयल कुम्मी में बस ये बेसिकली म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यूज नहीं होते सिवाय एंकल बेल के, यानी आपकी एड़ियों पे जो आप वो पहनते हैं आभूषण वो बजते हैं, बाकी कोई इसमें वो दूसरे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट यूज नहीं होते। और ये सिर्फ मैन करते हैं, वो भी टेम्पल में।
उसके बाद है पीकॉक डांस, जिसे बोलते हैं मईलट्टम। अट्टम मतलब डांस है, ठीक है। तो ये तमिल में आप समझ जाइए, अब जिसके पीछे अट्टम लगा है तो ये इस तरह से भी आप थोड़ा सा अपना एक वो बना सकते हैं, ठीक है। केरला वाले जो हैं उनमें भी कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स होते हैं, ये भी आप कर सकते हैं। जैसे पोइकल अट्टम, अभी अट्टम फिर आ गया है यहाँ पे, मईल अट्टम हो गया। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कई डांस थे जिनके पीछे अट्टम लग रहा था, ये जैसे पुली अट्टम हो गया या ये पोइकल कुथिरई अट्टम हो गया। तो ये भी आप कुछ ना कुछ इसमें <laughs> वर्कआउट कर सकते हैं, वरना साउथ इंडियन डांस याद रखने बहुत कठिन है। मईल अट्टम, मईल अट्टम पीकॉक डांस हो गया। फिर है पोइकल अट्टम। पोइकल अट्टम में आप देख सकते हैं यहाँ पे नकली जो टांगे हैं, यानी बड़ी बड़ी स्टिक्स के ऊपर आदमी खड़ा होता है, तो अगर यहाँ पे पंद्रह पंद्रह फुट का जो आदमी हो जाता है, क्योंकि नीचे नकली टांगे लगी हुई हैं, तो आर्टिफिशियल लेग्स, फॉल्स लेग्स लगा के लकड़ी की जो डंडियां हैं उनके ऊपर खड़े होकर किया जाता है पोइकल अट्टम। अब बात करते हैं मेघालय। तो मेघालय में फेस्टिवल्स जो है उन्हीं के नाम पे, डांस के नाम पे, तो काफ़ी ईजी हो जाता है। जैसे नोंगक्रेम, नोंगक्रेम फेस्टिवल में नोंगक्रेम डांस किया जाता है, ये काफ़ी फेमस रिलीजियस फेस्टिवल है, जो अच्छी फसल जब होती है तो नोंगक्रेम डांस किया जाता है। फिर है शैड सुक माइंसियम, ये भी जो डांस है ये वसंत के वक्त किया जाता है। थैंक्स गिविंग एक तरह से अपना ग्रेटिट्यूड जो होता है, जो खासी ट्राइब है वहाँ पे वो करती है इसे शैड सुक माइंसियम को। फिर है बहदियान क्लाम। बहदियान क्लाम जो है इस नाम का एक त्यौहार भी होता है, जयंतिया ट्राइब सेलिब्रेट करती है बहदियान क्लाम को। मानसून जब आता है तब ये बहदियान क्लाम किया जाता है। फिर है ये नोंगक्रैम है और ये है शैड सुक मैंसियम। फिर है लहू डांस। लहू डांस जो है जयंतिया ट्राइब करती है मेघालय की, लहू डांस। उसके बाद है डोरसे गट्टा। डोरसे गट्टा जो है ये भी ये महिलाएं करती हैं बेसिकली, ज़्यादातर महिलाएं करती हैं इसे, बस आप नाम याद रख लो डोरसे गट्टा। उसके बाद है नूपापला। नूपापला मणिपुर आ गए हैं मणिपुर में, तो नूपापला, नूपापला को बेसिकली सिंबल डांस भी बोलते हैं, मणिपुरी सबसे फेमस डांस है नूपापला। उसके बाद है ढोल चोलोम। ढोल, यहाँ पे देखो ढोल बज रहे हैं बहुत सारे, तो ये मणिपुरी जो डांस है इसमें ढोल बजाए जाते हैं, होली पे किया जाता है ढोल चोलोम। मैबी डांस, मैबी डांस जो है लाई हरोबा फेस्टिवल होता है मणिपुर का, उसमें किया जाता है। पुंग चोलोम, पुंग चोलोम जो है इसमें ड्रम बजाए जाते हैं, इसमें भी, ये भी मणिपुरी डांस है। और थंग टा डांस, थंग टा में तलवार वगैरह जो है वो आ, उनकी कला दिखाई जाती है, मार्शल आर्ट्स होता है एक तरह का थंग टा डांस। तो ये मैबी डांस है और ये है पुंग चोलोम। उसके बाद है खंबा थोईबी। खंबा थोईबी जो है मेल और फीमेल दोनों करते हैं, आ, बस इतना याद रखो। उसके बाद नागालैंड। नागालैंड में सबसे पहले है रंगमा ट्राइब करती है रंगमा डांस, ये इनका फेस्टिवल होता है गाड़ा फेस्टिवल, ठीक है, एन जी ए डी ए, उसके में कर, करते हैं रेंगमा। उसके बाद है उडोहो, जिसको वॉर डांस बोलते हैं, अंगामी वॉर डांस। तो ये वॉर डांस होता है अंगामी ट्राइब का, राइट, और इसमें बेसिकली दुश्मन के ऊपर चिल्लाया जाता है, इसे वॉरियर्स करते हैं। जेलियांग डांस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जेलियांग डांस मैन करते हैं इसे नागालैंड के, वुमेन भी करती हैं। जेलियांग सबसे फेमस डांस में से एक है नागालैंड के, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये अंगामी वॉर डांस उडोहो।
उसके बाद है चंगलो। चंगलो डांस जो होता है इसे सुआ लुआ भी बोलते हैं। ये बेसिकली नागालैंड की चंग ट्राइब करती है, राइट। इसमें शत्रु के ऊपर जब जीत के आते हैं तो सेलिब्रेट करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है चंगसांग। चंगसांग जो है ये जो मानवता है, बर्थ प्लेस ऑफ मैनकाइंड और अर्थ, उसको प्रेज करने के लिए किया जाता है। मोन्यू आशो, मोन्यू आशो इसे नागाज करते हैं, फोम नागाज इनका फेस्टिवल होता है जिसे बोलते हैं मोहन्यू। समर जब स्टार्ट होते हैं तब ये किया जाता है मोहन्यू ओशो। नेक्स्ट है कुकुई फेटो। कुकुई फेटो जो है इसे बोलते हैं फीस्ट ऑफ मेरिट। तो ये जितने भी यंग जवान लोग हैं वो करते हैं, इसे मेन करते हैं अपने ट्रेडिशनल अटायर में। नेक्स्ट है मेलोफिटा, ओंगुशु, किग हिल हे और रुखयू शरो। ये बस आप नाम याद रख लो। ट्राइबल डांस हैं, बस कहीं पे कोई छोटे छोटे ट्राइब्स हैं वो करते हैं, जैसे रुखयू शरो जो है ये लोथा ट्राइब करती है नागालैंड की, जब विक्ट्री विक्ट्री डांस है। फिर अंगुशु किग हिल हे, ये वॉर डांस है सुमी ट्राइब का। उसके बाद है मेलोफिटा। मेलोफिटा जो है ये अंगामी नागा करते हैं और इनका कोई फेस्टिवल होता है सेक यरनी, उसके में करते हैं। ये याद रखे नहीं जा सकते, मैं जानता हूँ बहुत ज़्यादा हैं, मैंने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली ये वीडियो कवर किया है, लेकिन जो ब्लू कलर में है कम से कम वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है लंगान्यू खियाम टांग शे। ये इनकी कोई ट्राइब है यहाँ पे जिसको बोलते हैं खियाम टांगशन ट्राइब, वो करती है इसे, ये इनके सबसे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल में आता है। नेक्स्ट है अकोखी। अकोखी संगटम ट्राइब करती है। नेक्स्ट है खुपिलेई, इसे बेसिकली पोचोरू ट्राइब करती है। अब मिजोरम पे आते हैं तो मिजोरम का सबसे इंपॉर्टेंट डांस जो exam में बार बार आता है वो है चेरौर डांस। चेरौर डांस इनका बहुत कल्चरल इनका डांस होता है, छः से आठ लोग इसे करते हैं और ये बैम्बू की, आप देख रहे हैं नीचे डंडियां, इनके ऊपर ये डांस किया जाता है, हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड बैम्बू स्टिक्स के ऊपर। फिर है फिर है ख्वालम। ख्वालम मतलब होता है डांस ऑफ द गेस्ट, तो ये एक सेरेमनी होती है खुआंग छावी, उसमें किया जाता है ख्वालम। नेक्स्ट है सोलाकिया या सरलम कई, ये डांस पावी और मारा कम्युनिटीज करती हैं साउथ मिजोरम में। उसके बाद है छेलाम। छेलाम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चापचारकुट फेस्टिवल में किया जाता है। चापचारकुट काफी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल होता है मीजोज का। उसके बाद एक और है जिसका नाम है चोंग लाइजोन। चोंग लाइजोन इसे पावी कम्युनिटी करती हैं, मिजोरम की पावी कम्युनिटी करती हैं। नेक्स्ट है छेहलाम। छेहलाम जो है इसमें लोग जो फर्श है उसके ऊपर स्क्वाट करते हैं, उठक बैठक करते हैं और ड्रम और बैम्बू ट्यूब वगैरह बजाई जाती हैं। नेक्स्ट है जंग टलाम। जंग टलाम इसे पाहिटे ट्राइब करते हैं। सौलाकिया, सौलाकिया जो है इसमें जब युद्ध जीतते हैं तो सौलाकिया किया जाता है। पारलाम, पारलाम जो है इसमें अलग अलग रंगों के कपड़े पहन के किया जाता है ये, और इसमें बालों के अंदर फ्लावर्स भी टक किए जाते हैं।
फिर त्रिपुरा, त्रिपुरा के जो डांस हैं उनमें बीजू डांस, बीजू डांस का चकमा कम्युनिटी करती है इसे, बीजू चैत्र संक्रांति बोलते हैं इसे। उसके बाद है लबांग बोमनी, लबांग बोमनी डांस जो है हार्वेस्ट डांस है, फसल अच्छी होने पे किया जाता है लबांग बोमनी। नेक्स्ट है गरिया डांस, गरिया डांस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये गरिया पूजा होती है वहां पे तब किया जाता है। और एक त्रिपुरा में पूजा और होती है जिसे खर्ची पूजा बोलते हैं, तो ये भी एग्जाम में काफी आता है कि खर्ची जो पूजा है वो कहाँ पे की जाती है। नेक्स्ट है होडाईगिरी, होडाईगिरी या होजागिरी बोलते हैं इसे, ये अप्रैल के महीने में किया जाता है। और ये बेसिकली झूम कल्टीवेशन जब करते हैं, जब झूम कल्टीवेशन आप जानते होंगे शिफ्टिंग कल्टीवेशन, तो उसके पहले ये किया जाता है, जब उसमें प्लेस सेलेक्ट करते हैं तब किया जाता है। नेक्स्ट है हाई हक, हाई हक डांस जो है ये भी झूम कल्टीवेशन से एसोसिएटेड है, तो ये याद रखिए। और बाकी इसमें गला मुचनामो जो डांस होता है, गला मुचामो डांस त्रिपुरा की कम्युनिटी करती है, हार्वेस्टिंग सीजन जब खत्म होता है तब ये किया जाता है। और झूम डांस आप जानते हैं झूम कल्टीवेशन से एसोसिएटेड है। उसके बाद है संगरई, संगरई डांस मोक कम्युनिटी करती है त्रिपुरा में, राइट। और गजान डांस, गजान फेस्टिवल जो है इसे बंगालीज करते हैं त्रिपुरा में।
तो ये था हमारा वीडियो Classical और Folk Dance का। ये वीडियो आपको कैसा लगा? I am sure काफ़ी एग्जॉस्टिव आपको ये वीडियो लगा होगा, काफ़ी ज़्यादा डीप इसमें नॉलेज दी थी मैंने, Classical की भी और फोक की भी। फोक तो ऑब्वियसली बहुत सारे हैं, तो जितना exam के लिए रिक्वायर्ड था उतना ही मैंने कवर किया है, लेकिन Classical क्योंकि बहुत थोड़े हैं तो उनमें काफ़ी डिटेल में मैं गया था। सो, ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताइए। और मैं आपको याद दिला दूँ, studyiq के जो लाइव हमारा जो Batch है वो स्टार्ट होने ही वाला है। अगर आप उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको एक कोड यूज़ करना है, जी जी लाइव, पूरा कैपिटल में है, बीच में कोई स्पेस नहीं है, जी जी लाइव। और आपको मेंटरशिप भी मिलेगी। आपका जो मेंटर होगा वो वन ऑन वन होगा, आप उसको 24/7 कभी भी मैसेज कर सकते हैं, कभी भी उससे बात कर सकते हैं, वो आपकी प्रिपरेशन करवाएगा, आपके साथ हमेशा एक exam के साथी के तौर पे बना रहेगा। एक ग्रुप मेंटरशिप भी होगी जो अगेन एक बहुत बड़े एक्सपर्ट, जैसे एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर है हमारे अनिल स्वरूप सर, उनके साथ और भी बहुत सारे लोग हैं उसमें। तो ग्रुप मेंटरशिप भी है और वन टू वन मेंटरशिप दोनों अवेलेबल है। साथ ही साथ इसमें Test Series, written practice, answer writing, ये सब चीज़ें इसमें इंक्लूडेड हैं। और इसका प्राइस बहुत ही कम है। इसका प्राइस उतना है जो आप किसी भी शहर में एक महीने में खर्चा करते हैं सिर्फ रहने के लिए, उतना ही में पूरा कोर्स आपका फिनिश हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको ये Batch पसंद आएगा। कोई भी और आपका फीडबैक है तो मुझे ज़रूर बताइए, और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊँ तो वो भी मुझे ज़रूर बताइए। नीचे आप कमेंट्स में लिख देना, मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, तो आपका मैसेज मुझ तक पहुँच जाएगा। Thank you for watching studyiq।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।